तो हेलो दोस्तों, आज हम लोग संघीय विधायिका यानी संसद के बारे में पढ़ेंगे। Union LegislatureParliament के नाम से जाना जाता है, के नाम से पढ़ेंगे। Parliament जो सबसे भारत की संसद है वो तीन चीज़ों से मिलकर बनती है। पहला तो लोकसभा, फिर राज्यसभा और प्लस राष्ट्रपति। तो ये तीनों चीज़ें मिलाकर Union LegislatureParliament का निर्माण करती हैं। भारत के संविधान के भाग पाँच अध्याय दो अनुच्छेद उन्यासी से एक सौ बाईस तक संसद यानी संघीय विधायिका का वर्णन किया गया है। महत्वपूर्ण अनुच्छेद तो, तो अनुच्छेद उन्यासी में क्या दिया गया है? संघ की एक संसद होगी जो राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा से मिलकर बनेगी। संघ की एक संसद होगी जो राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा से मिलकर बनेगी, यानी संसद के तीन अंग हैं, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। राष्ट्रपति ना तो संसद का सदस्य है, ना ही इनकी बैठकों में भाग लेता है, फिर भी वह संसद का अभिन्न अंग है, क्योंकि कोई भी विधेयक जो दोनों सदनों से पारित किया जाता है वह अधिनियम तभी बनेगा जब राष्ट्रपति इस पर हस्ताक्षर कर देगा। इसलिए राष्ट्रपति संसद का अंग नहीं बल्कि उसका, सॉरी, राष्ट्रपति संसद का अंग है, उसका सदस्य नहीं। उन्नीस सौ चौवन में राज्य परिषद एवं जनता का सदन के नाम के स्थान पर क्रमशः राज्यसभा और लोकसभा शब्द को अपनाया गया। तो राज्य परिषद और जनता का सदन के स्थान पर क्रमशः राज्यसभा और लोकसभा शब्द को अपनाया गया। राज्यसभा उच्च सदन कहलाता है, दूसरा सदन या बड़ों की सभा, जबकि लोकसभा निचला सदन, प्रथम सदन या लोकप्रिय सभा कहलाती है। राज्यसभा में राज्य व संघ राज्य क्षेत्रों के प्रतिनिधि होते हैं, जबकि लोकसभा संपूर्ण रूप से भारत के लोगों का प्रतिनिधित्व करती है। इसमें इलेक्शन प्रत्यक्ष रूप से होता है, जबकि जो राज्यसभा है यहाँ पर इलेक्शन अप्रत्यक्ष रूप से होता है। लोकसभा अंग्रेजी में हाउस ऑफ पीपल के नाम से जानी जाती है। चौदह मई उन्नीस सौ चौवन को लोकसभा शब्द प्रयोग किया जाने लगा। राज्यसभा काउंसिल ऑफ स्टेट तेईस मई उन्नीस सौ चौवन से राज्यसभा शब्द प्रयोग किया जाने लगा। संविधान के तहत प्रथम आम चुनाव छब्बीस अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन से फरवरी उन्नीस सौ बावन तक हुए। प्रथम निर्वाचित संसद अप्रैल उन्नीस सौ बावन में अस्तित्व में आई, अप्रैल उन्नीस सौ बावन में। राज्यसभा के उद्भव के निशान मॉन्टेस्क्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस में देखे जा सकते हैं। भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस के तहत द्वितीय चैम्बर के रूप में राज्य परिषद का गठन किया गया, जो वास्तव रूप में उन्नीस सौ इक्कीस में अस्तित्व में आई थी। उन्नीस सौ बावन के प्रथम चुनाव तक केंद्रीय विधानमंडल एक सदनी बनी रही, यानी कि जो उन्नीस सौ बावन के चुनाव के पहले जो केंद्रीय विधानमंडल थी, Union LegislatureParliament, वो एक सदन ही थी।
तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन को राज्य परिषद का विधिवत विधिवत गठन हुआ। इसमें कुल सदस्यों की संख्या 216 यानी 204 निर्वाचित 12 मनोनीत थे। अनुच्छेद 80 इस अनुच्छेद में राज्यसभा की संरचना का प्रावधान है। इसमें अधिकतम 250 मेंबर होंगे, दो सौ अड़तीस इकाइयों से निर्वाचित होंगे और 12 12 का नाम राष्ट्रपति द्वारा निर्देशित किया जाएगा, यानी 12 मेंबर राष्ट्रपति नॉमिनेटेड नॉमिनेट करेगा। कुल मिला के बात यह है। फिर फिर अनुच्छेद इक्यासी लोकसभा की इसमें संरचना दी गई है। तो अस्सी में राज्यसभा की संरचना दी गई है, इक्यासी में लोकसभा की संरचना दी गई। इसमें अधिकतम पाँच सौ बावन सदस्य होंगे, 550 निर्वाचित, दो एंग्लो इंडियन का मनोनयन राष्ट्रपति द्वारा किया जाएगा। हालाँकि एंग्लो इंडियन वाला प्रोविजन 104 में संविधान संशोधन द्वारा निरस्त कर दिया गया। अब निरस्त कर दिया गया है या कि जो इसका प्रोविजन है नॉमिनेशन का वो आगे बढ़ाया ही नहीं गया है, तो एक प्रकार से निरस्त ही माना जाएगा। फिर अनुच्छेद बयासी, प्रत्येक जनगणना के बाद चुनाव क्षेत्रों का पुनर्समायोजन तथा परिसीमन आयोग का प्रावधान किया जाएगा। अनुच्छेद 85 सदनों के सत्र आहूत करना, सत्रावसान और विघटन करने के बारे में दिया गया है अनुच्छेद 85 में। 85 ए में, 85 वन में क्या दिया गया है? राष्ट्रपति समय समय पर संसद के प्रत्येक सदन को ऐसे समय और स्थान पर जो ठीक समझे अधिवेशन के लिए आहूत करेगा, परंतु दोनों बैठकों के मध्य छह माह से अधिक का अंतर नहीं होना चाहिए। लोकसभा और राज्यसभा का सत्रावसान किसी भी समय किया जा सकता है, भले ही सभा की बैठक चल रही हो। अनुच्छेद छियासी, तो संसद में अभिभाषण का और उनको संदेश भेजने का राष्ट्रपति का अधिकार। संसद में अभिभाषण का और उनको संदेश भेजने का राष्ट्रपति का अधिकार। राष्ट्रपति किसी एक सदन या समवेत सदनों में अभिभाषण कर सकेगा तथा किसी लंबित विधेयक या अन्य विषय पर संदेश भेज सकता है। संविधान के अनुच्छेद इक्यासी ए में यह उपबंधित किया गया है कि राष्ट्रपति संसद को किसी एक सदन में या एक साथ समवेत दोनों सदनों में अभिभाषण करने का अधिकार है। राष्ट्रपति को यह अधिकार दिया गया है। कुल मिला के संविधान समेत दोनों सदनों यानी बोथ हाउस असेंबल टुगेदर में अभिभाषण करने का अधिकार दिया गया है। संविधान निर्माताओं ने यह प्रावधान भारत शासन अधिनियम 1935 की धारा 20 से लिया है। तथापि संविधान के प्रारंभ से लेकर अब तक किसी भी राष्ट्रपति ने इस अनुच्छेद यानी 86 वन के अंतर्गत संसद के किसी सदन में या एक से या संसद के किसी सदन में या एक साथ समवेत दोनों सदनों में अभिभाषण नहीं किया। फिर अनुच्छेद सतासी, तो राष्ट्रपति का विशेष अभिभाषण स्पेशल एड्रेस अभिभाषण दो स्थितियों में होता है। प्रथम, जब आम चुनाव के बाद नवीन लोकसभा गठन होता है तब दोनों सदनों के समवेत होने पर, तथा दूसरा प्रत्येक वर्ष के प्रथम सत्र के आरंभ में जब दोनों सदन एक साथ समवेत होते हैं। तो बेसिकली जो राष्ट्रपति का अभिभाषण होता है आर्टिकल सतासी के तहत ही हो जाता है, छियासी की जरूरत ही नहीं पड़ी आज तक। तो छियासी के तहत आज तक कोई अभिभाषण हुआ ही नहीं। हालाँकि प्रोविजन इसमें भी दिया गया है, लेकिन इसमें जर्नल प्रोविजन दिया गया है अभिभाषण का, जबकि जो आर्टिकल 87 है वहां पर स्पेशल एड्रेस की बात की गई।
संविधान के अनुच्छेद सतासी एक के उपबंध के अंतर्गत राष्ट्रपति के लिए आवश्यक है कि वह लोकसभा के प्रत्येक साधारण निर्वाचन के पश्चात तथा प्रत्येक वर्ष के प्रथम सत्र के आरंभ में एक साथ समवेत संसद के दोनों सदनों में अभिभाषण करेगा और संसद को उसके आह्वान का कारण बताएगा कि आह्वान क्यों किया जा रहा है, उसका कारण भी बताया जाएगा। अनुच्छेद सतासी एक के उपबंध के अधीन राष्ट्रपति का अभिभाषण एक साथ समवेत हुए संसद के दोनों सदनों के समक्ष ही हो सकता है। एक साथ दोनों सदनों को स्पेशल एड्रेस के माध्यम से राष्ट्रपति घोषित कर सकता है। मतलब कि ज़रूरी नहीं है कि लोकसभा में पहले जाए फिर राज्यसभा में जाए, नहीं, एक ही बार में वो दोनों सदनों को एड्रेस कर सकता है। इसका अभिप्राय यह हुआ कि किसी वर्ष के प्रारंभ सत्र के प्रारंभ में लोकसभा भंग कर दी गई या भंग है और राज्यसभा की बैठक होती है तो राज्यसभा राष्ट्रपति भाषण के बिना ही अपना सत्र कर सकती है। तो इसका मतलब ये है कि यदि किसी वर्ष के प्रथम सत्र के प्रारंभ में लोकसभा भंग कर दी गई या भंग है, फॉर एग्जाम्पल ये जो नया साल लगा है उस समय लोकसभा भंग थी या भंग कर दी गई और राज्यसभा की बैठक होनी है तो राज्यसभा राष्ट्रपति अभिभाषण के बिना ही अपना सत्र प्रारंभ कर सकती है। राज्यसभा का निन्यानवे व एक सौ अंठानवा सत्र क्रमशः उन्नीस सौ सतहत्तर व इक्यानवे में लोकसभा भंग होने के दौरान राष्ट्रपति अभिभाषण के बिना ही प्रारंभ हुए थे। अनुच्छेद सौ तो सदनों की गणपूर्ति यानी कोरम के लिए बात की गई है। तो बेसिकली जो संख्या होती है उसके एक बटे दस इसका कोरम निर्धारित किया गया है, आगे चल के हम लोग पढ़ेंगे, लेकिन ये प्रोविजन आर्टिकल हंड्रेड में दिया गया है। फिर अनुच्छेद एक सौ पाँच, संसद के सदनों, सदस्यों तथा समितियों के विशेषाधिकार ये महान्यायवादी को भी प्राप्त है। ये विशेषाधिकार हैं जैसे संसद में भाषण देने की स्वतंत्रता, संसद की कार्यवाही के प्रकाशन का अधिकार, चालीस दिन तक गिरफ्तार नहीं करना, गिरफ्तारी की छूट केवल सिविल मामलों में है, विशेषाधिकार हनन या सदन की अवमानना और दंडित करने का अधिकार पीठासीन की अनुमति के बिना सदन परिषद में सदस्य की गिरफ्तारी नहीं होगी। ये विशेषाधिकार ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स से प्रेरित है। अनुच्छेद 108, तो दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का प्रावधान साधारण विधेयक पर विवाद होने पर अनुच्छेद 108 के तहत ज्वाइंट सेशन बुलाया जा सकता है कुल मिला के। फिर 109 में धन विधेयक की प्रक्रिया दी गई है, तो मनी बिल की क्या प्रक्रिया होगी, कैसे पेश किया जाएगा, ये 109 में दिया गया है। 110 में धन विधेयक की परिभाषा दी गई, तो धन विधेयक कौन कौन से विधेयकों को धन विधेयक के अंतर्गत लिया जाएगा, इसकी परिभाषा 110 में दी गई। जबकि प्रक्रिया क्या है धन विधेयक की, ये 109 में दी गई है। तो ये याद रखिएगा, कंफ्यूजन होने की कंफ्यूज होने की कोई आवश्यकता नहीं है। 110 में परिभाषा दी गई है, 109 में प्रक्रिया दी गई है धन विधेयक की। 111 में विधेयकों पर राष्ट्रपति की अनुमति की बात की गई है कि विधेयकों पर जो विधेयक आते हैं, जो प्रस्ताव आते हैं, जो बिल आते हैं, उन पर राष्ट्रपति की अनुमति के बारे में दिया गया।
बेसिकली यहीं से राष्ट्रपति के वीटो की जो पावर है निकल कर सामने आती है। 112 में, आर्टिकल 112 में वित्तीय, वार्षिक वित्तीय विवरण यानी बजट की चर्चा की गई है। तो भारत में, भारत का जो संविधान है वहाँ पर बजट जैसा कोई शब्द नहीं प्रयुक्त किया गया है। इसके लिए एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट की बात की गई है, वार्षिक वित्तीय विवरण शब्द का प्रयोग किया गया। पर आर्टिकल 114 में, आर्टिकल 114 में विनियोग विधेयक यानी कि एप्रोप्रिएशन अकाउंट की बात की गई है कि भारत के जो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया है यानी संचित निधि है, से धन निकालने के लिए संसद की स्वीकृति के लिए विधेयक रखा गया है। फिर आर्टिकल 116 में वोट ऑन अकाउंट लेखानुदान की बात की गई है और 117 जो आर्टिकल है वो वित्त विधेयक से रिलेटेड है। वित्त विधेयक और मनी बिल में क्या अंतर है उसको हम आगे चल के देखेंगे, लेकिन अभी ये मोटा मोटा जान लीजिए कि 117 जो आर्टिकल है उसमें फाइनेंशियल बिल की बात की गई है। ये बेसिकली दो प्रकार के होते हैं, आगे चल के और इसके बारे में डिटेल से पढ़ेंगे। अनुच्छेद तीन सौ उन्यासी, इस अनुच्छेद में अंतरिम संसद का उल्लेख था। 17 नवंबर 1943 से 13 मई उन्नीस सौ बावन तक संविधान सभा ने अंतरिम संसद के रूप में कार्य किया। किसने? Constituent Assembly ने। इस दौरान जीबी मावलंकर ने संसद की अध्यक्षता की थी। मावलंकर को भारत में संसद का जनक कहा जाता है। अब संसद के बारे में और थोड़ा पढ़ते हैं। भारत में ब्रिटेन की तर्ज पर सरकार का वेस्टमिंस्टर मॉडल अपनाया गया है। वेस्टमिंस्टर मॉडल संसदीय सरकार या उत्तरदायी सरकार का पर्याय है। Westminster model is equal to parliamentary government, parliamentary form of government या रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट। तो संसद का गठन किस प्रकार से होता है इसको देख लेते हैं। तो बेसिकली जो राष्ट्रपति है ये संसद का अंग है, सदस्य नहीं है। अभिन्न अंग क्योंकि संसद सत्र आहूत करता है, कौन? राष्ट्रपति। सत्र अवसान करता है तथा लोकसभा का विघटन भी करता है। संसद में अभिभाषण कर सकता है आर्टिकल 87 के तहत, संदेश भेज सकता है और संसद द्वारा पारित विधेयक को अनुमति भी यही देता है, है ना। फिर जो लोकसभा है इसकी अधिकतम संख्या पाँच सौ बावन है, 550 निर्वाचित होंगे, प्रत्यक्ष निर्वाचित होंगे और दो एंग्लो इंडियन का मनोनयन किया जाएगा। हालांकि अभी मनोनयन आर्टिकल सॉरी संविधान का जो संशोधन हुआ है एक सौ चारवां, उसके माध्यम से इसको खत्म कर दिया गया है। तो लेकिन वास्तविक संख्या क्या है? 555 है, 545 है, सॉरी 545 है, 545 प्लस दो ये है। राज्यसभा की अधिकतम संख्या 250 है, इसमें से 238 प्रत्यक्ष रूप से चुनाव जी उनका होता है और 12 को राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किया जाता है। लेकिन वास्तविक संख्या 245 है। वास्तविक संख्या कितनी है? 245। तो 245 में 233 प्लस 12, 233 प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किए जाएंगे, 12 का मनोनयन किया जाएगा। अब चलिए राष्ट्र सभा के राज्यसभा के बारे में पढ़ते हैं। राज्यसभा, राज्यसभा भारतीय संसद का द्वितीय यानी उच्च सदन है। ठीक है, इसे हाउस ऑफ लॉर्ड भी कहा जाता है। कहाँ? ब्रिटेन में।
चूंकि भारत संघीय देश है, अतः राज्यसभा इकाइयों का प्रतिनिधित्व करती है, यानी राज्यों का प्रतिनिधित्व करती है, राज्यों का प्रतिनिधित्व करती है। यह एक स्थायी सदन है, यानी कि ये कभी भंग नहीं होता है। उन्नीस सौ चौवन से पहले राज्यसभा को राज्य परिषद यानी काउंसिल ऑफ स्टेट कहा जाता था और लोकसभा को जनता का सदन यानी हाउस ऑफ पीपल कहा जाता था उन्नीस सौ चौवन के पहले। राज्यसभा का गठन कब हुआ था? तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन को। प्रथम बैठक इसकी तेरह मई, तेरह मई उन्नीस सौ बावन को हुई थी। लोकसभा का गठन सत्रह अप्रैल, सत्रह अप्रैल उन्नीस सौ बावन को हुआ था। उसकी प्रथम बैठक तेरह मई उन्नीस सौ बावन को हुई थी। तो राज्यसभा एवं लोकसभा दोनों की प्रथम बैठक तेरह मई उन्नीस सौ बावन को हुई थी। गठन जबकि इनका अलग अलग हुआ था। राज्यसभा का तीन अप्रैल को, तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन को और लोकसभा का सत्रह अप्रैल उन्नीस सौ बावन को। राज्यसभा की संरचना ये अनुच्छेद अस्सी में दिया हुआ है। तो राज्यसभा में अधिकतम ढाई सौ मेंबर हो सकते हैं। इसमें से दो सौ अड़तीस अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित होते हैं, जबकि बारह राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किए जाते हैं, नॉमिनेटेड, नॉमिनेटेड होते हैं राष्ट्रपति द्वारा। वर्तमान में राज्यसभा की वास्तविक संख्या दो सौ पैंतालीस है, जिनमें से दो सौ तैंतीस प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित होते हैं, दो सौ पच्चीस राज्यों से, आठ संघ शासित क्षेत्रों से, तीन नई दिल्ली से, एक पौंडीचेरी से या पुडुचेरी से और चार जम्मू कश्मीर से, और बारह नाम निर्देशित होते हैं, यानी बारह का नॉमिनेशन होता है। नाम निर्देशन बारह नाम निर्देशित होते हैं किस किस फील्ड से, यानी नॉमिनेशन होगा लेकिन इसका क्राइटेरिया क्या रहेगा? साहित्य, विज्ञान, कला व समाज सेवा जैसे विषय, निष्पक्ष ऑफ मैटर के विशेष ज्ञान व व्यवहार अनुभवों वाले, अगर आपको साहित्य, विज्ञान, कला, समाज सेवा, इवन अब खेल को भी जोड़ दिया गया है तेंदुलकर के, तेंदुलकर को शामिल करने के लिए, सचिन तेंदुलकर को, तो आपको अपने क्षेत्र का विशेष ज्ञान एवं व्यवहारिक अनुभव होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि कोई भी व्यक्ति को कला के संकाय में, संकाय में उनको नियुक्त कर दिया जाए, ऐसा कुछ नहीं। राष्ट्रपति का नाम नाम निर्देशित होगा, राष्ट्रपति द्वारा इनका नाम नॉमिनेशन, नॉमिनेटेड किया जाएगा। लोकसभा की अधिकतम संख्या समय समय पर बदलती रही है। वही राज्यसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को लागू संविधान में उल्लेखित जो थी वही अभी भी है। हालांकि वास्तविक संख्या दो सौ पैंतालीस है, लेकिन जो दो सौ पचास जो संविधान संविधान जब बना था उस समय थी, वो भी अभी भी है। राज्यसभा में अनुसूचित जाति एवं जनजाति अथवा एंग्लो भारतीयों के लिए किसी प्रकार के आरक्षण की व्यवस्था नहीं है। राज्यसभा में राज्यसभा में किसी प्रकार के आरक्षण की बात नहीं की गई। हालांकि अब लोकसभा में भी एंग्लो इंडियंस का मुद्दा खत्म कर दिया गया है। एस सी एस सी का तो अभी भी है, लेकिन एंग्लो इंडियन का खत्म कर दिया गया है।
फिर राज्यसभा की पहली महिला जो नॉमिनेटेड सदस्य हैं रुक्मणी देवी अरुंडले थी। रुक्मणी देवी अरुंडले पहली महिला नॉमिनेटेड, पहली महिला सदस्य थी जो राज्यसभा में नॉमिनेटेड की गई थी। सचिन तेंदुलकर का जो नॉमिनेशन हुआ था उसमें देख लेते हैं क्या पेचीदगियां थी। तो 19 दिसंबर 2012 को दिल्ली उच्च न्यायालय में एक जनहित याचिका रामगोपाल सिंह सिसोदिया बनाम भारत संघ में एवं अन्य में क्रिकेट खिलाड़ी सचिन तेंदुलकर को राज्यसभा सदस्य के रूप में नाम निर्देशित करने को चुनौती दी गई थी। तेंदुलकर का मनोनयन आर्टिकल 83 के, 83 नहीं, 80 एंड 3 के विषयों के अंतर्गत नहीं आता है। माननीय न्यायालय का मत था कि संविधान के अनुच्छेद 83 में ऐसे विषय के संदर्भ में in respect of such matter शब्दों का प्रयोग यह उपदर्शित करता है कि इन शब्दों के पश्चात दो विषय अर्थात साहित्य, विज्ञान, कला और समाज सेवा उल्लेखित है, वे उदाहरण है, संपूर्ण नहीं है। याचिका खारिज करते हुए न्यायालय ने मत व्यक्त किया कि भारतीय संविधान निर्माताओं ने राज्यसभा में नाम निर्देशन के सिद्धांत को स्वीकार कर यह सुनिश्चित किया कि राष्ट्र को अपने अपने क्षेत्र में विशेषतया प्राप्त देश के प्रतिष्ठित व्यक्तियों की सेवाएं प्राप्त हों, चाहे वो किसी भी क्षेत्र के हों। अभी तक केंद्रीय मंत्रिमंडल में कोई नाम निर्देशित सदस्य शामिल नहीं किया गया है, यद्यपि संविधान के अधीन ऐसा करने पर कोई रोक नहीं है। तो केंद्रीय मंत्रिमंडल में कोई भी नॉमिनेटेड मेंबर आज तक नहीं लाया गया है। हालांकि नॉमिनेटेड मेंबर को केंद्रीय मंत्रिमंडल में लाया जा सकता है, ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, लेकिन अभी तक कोई नॉमिनेटेड मेंबर केंद्रीय मंत्रिमंडल में शामिल नहीं किया गया है, तो नहीं किया गया। नाम निर्देशित सदस्य का कार्यकाल भी अन्य सदस्यों की तरह छह वर्ष का होता है। यदि आकस्मिक रिक्ति होती है तो उनकी जगह कोई व्यक्ति नाम निर्देशित होता है तो उनके कार्यकाल की अवधि रिक्त पैदा होते समय की शेष अवधि की मानी जाएगी, ना कि छह वर्ष। तो ये क्या है, इसको थोड़ा सा और देखते हैं। यदि आकस्मिक रिक्ति होती है तो उनकी जगह कोई व्यक्ति नाम निर्देशित होता है तो उसके कार्यकाल की अवधि रिक्त पैदा होते समय की शेष अवधि की मानी जाएगी, ना कि छह वर्ष। तो फॉर एग्जाम्पल आकस्मिक रिक्ति आ गई, कोई इमरजेंसी आ गई, कोई व्यक्ति मर गया, है ना, अब रिक्ति आ गई तो उस पर जो नॉमिनेशन होगा उस सीट पर, उस व्यक्ति के स्थान पर, तो उसका जो कार्यकाल फॉर एग्जाम्पल दो वर्ष उसने अपने कार्यकाल पूरा कर लिया था और उसका मृत्यु हो गई, जो अगले चार वर्ष के लिए ही उस सदस्य का नॉमिनेशन होगा जो उसके स्थान पर आएगा, पूरे छह वर्ष के लिए नहीं। ये बात यहाँ पर कही जा रही है। राज्यसभा की पहली नॉमिनेटेड जो महिला थी उनका नाम था रुक्मणी देवी अरुंडले, जिनका कार्यकाल उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ बावन से बासठ के बीच रहा, उन्नीस सौ बावन से बासठ के बीच में रहा। पृथ्वीराज कपूर पहले अभिनेता थे जो राज्यसभा के लिए नॉमिनेटेड हुए थे। निर्वाचन, तो राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन अप्रत्यक्ष प्रणाली से होता है। राज्यसभा के सदस्यों के निर्वाचन में राज्य विधान सभा के केवल निर्वाचित सदस्य ही वोट डालते हैं, मनोनीत नहीं। तो राज्य विधानसभा के केवल निर्वाचित सदस्य ही वोट डालते हैं, यानी जो स्टेट लेजिस्लेचर होती हैं उनके इलेक्टेड मेंबर ही, इलेक्टेड मेंबर ही वोट डालते हैं, नॉमिनेटेड मेंबर नहीं। जो एक प्रोविजन है ना कि एक एंग्लो इंडियन नॉमिनेट किया जाएगा तो वो वोट नहीं डाल सकते। हालांकि वो प्रोविजन खत्म हो गया है, लेकिन फिर भी संविधान तो पहले बना है तो उस हिसाब से इसमें बातें अभी भी चल रही हैं। फिर निर्वाचन अनुपातिक प्रतिनिधित्व की एकल संक्रमणीय मत पद्धति से होगा, यानी proportional representation by means of single transferable vote के तहत होगा। भारत में कहीं भी, भारत में कहीं से भी कोई भी नागरिक राज्यसभा का सदस्य बन सकता है, यानी जहां से चुनाव लड़ना है उस राज्य का निवासी होना जरूरी नहीं। तो फॉर एग्जाम्पल जयशंकर जी को कहीं और से बनाया जाता है, है ना, राज्यसभा सांसद बनाया जाता है, तो जरूरी नहीं है कि आप उस राज्य के निवासी हों, ऐसा नहीं है। आपको सांसद बना दिया जाएगा उस राज्य से, भले ही आप उस राज्य के मूल निवासी हों या निवासी ही हों या ना। राज्यसभा सदस्य का चुनाव खुले मतदान द्वारा होता है, गुप्त द्वारा नहीं होता है। तो गुप्त मतदान नहीं होता है, खुला मतदान होता है, ओपन बैलेट होता है। खुला मतदान 2003 से शुरू हुआ। राज्यसभा में इकाइयों का समान प्रतिनिधित्व नहीं है, बल्कि जनसंख्या के आधार पर असमान प्रतिनिधित्व है। ये खुला मतदान क्यों होता है? जिससे कि क्रॉस वोटिंग ना हो। हालांकि क्रॉस वोटिंग तो फिर भी हो जाती है, लेकिन फिर भी राष्ट्रपति का चुनाव तो चूंकि दलगत राजनीति से बढ़ के है, तो वहां पर क्रॉस वोटिंग हो भी गई तो कोई, अ, विप लगाने का कोई ऐसा कुछ पार्टी के सदस्यता या राज्यसभा के सदस्य या लोकसभा की सदस्यता खत्म करने का कोई प्रावधान नहीं है। लेकिन यहाँ पर आप अगर पार्टी लाइन के बाहर जाके वोट करेंगे तो आपकी सदस्यता जा भी सकती है, इसलिए खुला मतदान होता है। खुला मतदान होगा तो लोगों को पता चलेगा कि इस आदमी ने किसको वोट डाला। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक 31 सदस्य हैं। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक 31 सदस्य हैं। संघ शासित क्षेत्रों में दिल्ली में 3, पुडुचेरी में 1, जम्मू कश्मीर में 4 सदस्य हैं। इसके अलावा बाकी संघ शासित क्षेत्रों को कम जनसंख्या के कारण प्रतिनिधित्व नहीं दिया गया। राज्यों द्वारा राज्यसभा के सदस्य अनुपातिक प्रतिनिधित्व के अनुसार एकल संक्रमणीय मत द्वारा चुने जाते हैं, जबकि संघ शासित क्षेत्रों के प्रतिनिधि उस रीति से चुने जाते हैं जो संसद विधि द्वारा निर्धारित करती है। आर्टिकल 80(5 में ऐसा दिया गया। फिर जनप्रतिनिधि, जनप्रतिनिधि अधिनियम 2003 के द्वारा जनप्रतिनिधि अधिनियम 1951 की धारा 3 को संशोधित करते हुए राज्य विशेष मतदाता होने की अनिवार्यता को समाप्त कर दिया गया। राज्य विशेष का मतदाता होने की अनिवार्यता को समाप्त कर दिया गया है, यानी कि जो जनप्रतिनिधि अधिनियम 2003 आया था उसके द्वारा जनप्रतिनिधि अधिनियम 1951 की धारा 3 को संशोधित करते हुए राज्य विशेष का मतदाता होने की अनिवार्यता को समाप्त कर दिया गया, यानी कि अब राज्यसभा में कोई भी व्यक्ति कहीं से भी राज्यसभा सांसद बन सकता है। जरूरी नहीं कि वह उस राज्य का मूल निवासी हो या उस राज्य का निवासी हो। तो 2003 के पहले आप ऐसा नहीं कर सकते थे। अगर 2003 के पहले आपको राज्यसभा, फॉर एग्जांपल आपको मध्य प्रदेश से राज्यसभा का सांसद बनना है तो आपको मध्य प्रदेश का मूल निवासी होना पड़ेगा। लेकिन अब क्या कर दिया गया है कि आपको अगर मध्य प्रदेश राज्यसभा का सांसद बनना है, जरूरी नहीं है कि आप मध्य प्रदेश के निवासी हों। 2003 से ये प्रावधान जो कि जनप्रतिनिधि अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा तीन को संशोधित करके ये हटा दिया गया, समाप्त, अनिवार्यता समाप्त कर दी गई है। राज्यसभा में स्थानों का आवंटन, तो संविधान की अनुसूची चार के अनुसार राज्यसभा की सीटों का आवंटन राज्यों और संघ शासित क्षेत्रों में किया गया है। राज्यों और संघ शासित जो राज्य हैं, तो राज्यों और संघ राज्य क्षेत्रों को राज्यसभा में कितना प्रतिनिधित्व होगा उसका उल्लेख चौथी अनुसूची में है। राज्यसभा में केवल राज्यों के ही प्रतिनिधि नहीं होते, अपितु संघ राज्य क्षेत्रों के भी प्रतिनिधि होते हैं, यानी यूनियन टेरिटरीज के भी प्रतिनिधि होते हैं। सभा में राज्यों के प्रतिनिधित्व की प्रणाली अनुच्छेद अस्सी चार में उपबंधित है। वहीं संघ राज्य क्षेत्रों के प्रतिनिधित्व की पद्धति संसद द्वारा बनाई गई विधि के अधीन है। संसद द्वारा पारित विभिन्न अधिनियमों के अंतर्गत अभी तक दिल्ली, पांडिचेरी, जम्मू कश्मीर संघ राज्य क्षेत्रों को ही राज्यसभा में प्रतिनिधि के रूप में भेजा जाने का अधिकार है। कार्यकाल, राज्यसभा एक स्थायी सदन है जो कभी विघटित नहीं होता या भंग नहीं होता है। इसके सदस्यों का कार्यकाल छह वर्ष का होता है। प्रत्येक दो वर्ष में एक बटे तीन सदस्य अपना कार्यकाल समाप्त कर लेते हैं। तो प्रत्येक एक बटे तीन सदस्य हर दो साल में रिटायर हो जाते हैं। किसी सदस्य के पदा, किसी सदस्य के पदावधि से पूर्व आकस्मिक रिक्ति पर नवीन सदस्य शेष काल के लिए बनता है, न कि पूरे छह साल के लिए। राज्यसभा के सदस्य का कार्यकाल छह वर्ष का होता है। हालाँकि इस प्रकार की शब्दावली संविधान में उल्लेखित नहीं है। नाम निर्देशित सदस्य का कार्यकाल भी अन्य सदस्यों की तरह छह साल का ही होता है। यदि आकस्मिक रिक्ति होती है तो उसकी जगह यदि कोई अन्य व्यक्ति नाम निर्देशित होता है तो उसके कार्यकाल की अवधि रिक्त पद रिक्त पैदा होते समय समय की अवधि जो शेष बची है उसकी ही उसका कार्यकाल केवल उतना ही माना जाएगा, छह वर्ष नहीं माना जाएगा। अनुच्छेद तिरासी में उल्लेखित है कि प्रत्येक दो वर्ष में राज्यसभा के एक बटे तीन सदस्य अवकाश प्राप्त करते हैं। अनुच्छेद तिरासी की भाषा से यह स्पष्ट होता है कि राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल छह वर्ष है। उन्नीस सौ बावन से 2003 तक राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव गुप्त मतदान प्रणाली से होता था। 2003 से राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव खुली मतदान प्रणाली से होने लगा। तेरह मई उन्नीस सौ बावन को राज्यसभा की पहली बैठक हुई थी। उन्नीस सौ चौवन में राज्यसभा के एक बटे तीन सदस्यों को लॉटरी द्वारा अवकाश दिया गया था। ठीक इसी प्रकार से उन्नीस सौ छप्पन में भी एक बटे तीन सदस्यों को लॉटरी द्वारा अवकाश दिया गया था। लॉटरी व्यवस्था को सलाका व्यवस्था भी कहा जाता है। सलाका व्यवस्था। त्यागपत्र, राज्यसभा का सदस्य अपनी निर्धारित पदावधि के पहले भी राज्यसभा के सभापति को त्याग पत्र देकर सदन की सदस्यता छोड़ सकता है। तो अगर कोई व्यक्ति है जो राज्यसभा का सांसद बन चुका है तो अपनी जो उसका कार्यकाल है फॉर एग्जाम्पल छः साल का है, तो उसके पहले भी वो राज्यसभा के सभापति होते हैं, यानी भारत के उपराष्ट्रपति, उनको एड्रेस करता हुआ राज्य राज्यसभा के उपसभापति को या राज्यसभा के सभापति को एड्रेस करता हुआ अपना त्याग पत्र है दे सकता है। कुल मिला के बात ये की गई है। तो अब शपथ की बात देख लेते हैं इसमें। तो शपथ की बात इसमें दी गई है अनुच्छेद निन्यानवे में। अनुच्छेद निन्यानवे के अनुसार राज्यसभा के सभी सदस्यों को शपथ दिलाना राष्ट्रपति का कार्य है। सभी सदस्य सभी सदस्य अनुसूची तीन के अनुसार शपथ लेते हैं। राज्यसभा के सभी निर्वाचित सदस्यों को व्यवहार में राष्ट्र राज्यसभा के सभापति उन्हें शपथ दिलाते हैं। तो राज्यसभा के सभी निर्वाचित सदस्यों को व्यवहार में यानी प्रैक्टिकली राज्यसभा के सभापति शपथ दिलाते हैं, जबकि मनोनीत सदस्यों को स्वयं राष्ट्रपति ही शपथ दिलाते हैं। फिर क्वालिफिकेशन क्या है? तो वो भारत का नागरिक हो, जो व्यक्ति राज्यसभा का सांसद बनने वाला है भारत का नागरिक हो, तीस वर्ष या उससे की अधिक आयु का हो, निर्वाचन आयोग द्वारा प्राधिकृत व्यक्ति के समक्ष शपथ ली हो, ऐसी योग्यताएँ जो संसद निर्धारित करे, तो संसद ने जन प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन द्वारा ऐसी कुछ योग्यताएँ निर्धारित की हैं। ऐसी योग्यताओं के तहत राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए उस राज्य का पंजीकृत मतदाता होना अनिवार्य नहीं है। यह व्यवस्था 2003 में की गई थी। तो सदस्य के लिए जो डिस्क्वालिफिकेशन है अनुच्छेद 102 के अनुसार उसको पढ़ लेते हैं। तो भारत सरकार या किसी राज्य सरकार के अधीन लाभ के पद पर ना हो, लाभ के पद का निर्धारण संसद करती है। मंत्री का पद लाभ का पद नहीं होता। वह विकृत चित्त या दिवालिया ना हो। अगर वो भारत की नागरिकता त्याग देता है तब भी वो राज्यसभा का सदस्य नहीं बन सकता है। दल बदल कानून के तहत अयोग्य ना हो। दल बदल कानून ये आर्टिकल सॉरी इसमें जो बानवा संविधान संशोधन हुआ था उन्नीस सौ पचासी में दसवीं अनुसूची के साथ जोड़ी गई थी के माध्यम से दल बदल कानून लाया गया था। और तो अगर कोई व्यक्ति राज्यसभा का सदस्य बनना चाहता है तो दल बदल कानून के तहत आयोग उसको घोषित ना किया गया हो। वह दो सदनों के साथ वह दो सदनों का एक साथ सदस्य ना हो, तो ऐसा ना हो कि वो राज्यसभा के सदस्य है और लोकसभा का भी सदस्य है। सदस्यों की अयोग्यता या निर्भरताओं संबंधी प्रश्नों का निर्णय राष्ट्रपति करता है। राष्ट्रपति का निर्णय अंतिम होता है। यानी राष्ट्रपति के निर्णय को न्यायपालिका में चुनौती नहीं दी जा सकती है। पर ऐसा प्रश्न पर ऐसे प्रश्न पर निर्णय से पूर्व राष्ट्रपति निर्वाचन आयोग की राय लेगा। निर्वाचन आयोग की राय बाध्यकारी होगी। राष्ट्रपति की राय के अनुसार ही, यानी राष्ट्रपति निर्वाचन आयोग की राय के अनुसार ही कार्य करेगा।
और निर्वाचन आयोग की जो राय है वो बाध्यकारी होगी। दल बदल के आधार पर संसद सदस्यों की अयोग्यता का निर्णय सदन का पीठासीन करता है। तो जो अध्यक्ष होगा संसद का उस समय या जो पीठासीन अधिकारी होगा, तो लोकसभा में कौन होता है? स्पीकर। और राज्यसभा में कौन होता है? राज्यसभा में सभापति होता है। तो दल बदल के आधार पर संसद के सदस्यों की अयोग्यता का निर्णय कौन करता है? सदन का पीठासीन अधिकारी करता है, यानी राज्यसभा का सभापति लोकसभा के लिए लोकसभा का अध्यक्ष। पर पीठासीन के निर्णय को न्यायपालिका में चुनौती दी जा सकती है। राज्यसभा के पदाधिकारी, तो भारत का उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है। इसका कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है, पर यह राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है। राज्यसभा के प्रथम सभापति डॉक्टर सर्वपल्ली कृष्णा राधाकृष्णन थे। तो भारत के जो राज्यसभा के प्रथम सभापति थे वो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे। ये भारत के सेकंड राष्ट्रपति भी थे। राज्यसभा के सभापति यानी चेयरमैन का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है, क्योंकि उप राष्ट्रपति का कार्यकाल भी पाँच वर्ष का होता है। राज्यसभा सदस्य चुने जाने के लिए संबंधित राज्य की मतदाता सूची में नाम होना आवश्यक नहीं है, अर्थात भारत का कोई भी नागरिक किसी भी राज्य से राज्यसभा का सदस्य चुना जा सकता है। राज्यसभा के उपसभापति का चुनाव राज्यसभा के सदस्य अपने में से ही करते हैं। इसका कार्यकाल छह वर्ष का होता है। तो राज्यसभा के उपसभापति का चुनाव, राज्यसभा के उपसभापति का चुनाव राज्यसभा के सदस्य अपने में से ही करते हैं, यानी जो डिप्टी चेयरमैन होता है, डिप्टी चेयरमैन, उसका चुनाव राज्यसभा के सदस्य अपने में से ही किसी को चुनकर करते हैं और उसका कार्यकाल छह वर्ष का होता है, जबकि जो चेयरमैन होता है राज्यसभा का उसका कार्यकाल पाँच वर्ष का ही होता है। क्यों? क्योंकि उपराष्ट्रपति का कार्यकाल वो भी पाँच वर्ष का होता है। फिर यह सभापति की अनुपस्थिति में सदन का संचालन करता है। तो यदि चेयरमैन नहीं है तो सभा का संचालन कौन करेगा? Vice chairman. वर्तमान में उपसभापति हरिवंश राय, हरिवंश नारायण सिंह है, हरिवंश नारायण सिंह है। ये जनता दल यूनाइटेड से आते हैं। हरिवंश नारायण सिंह ये उपसभापति हैं। और सभापति, सभापति कौन है? यानी भारत का वाइस प्रेसिडेंट कौन है? जगदीप धनखड़। सभापति तालिका, तो राज्यसभा में सभापति समय समय पर राज्यसभा के सदस्यों में से अधिक से अधिक छह सदस्यों की एक तालिका बनाता है। सभापति व उपसभापति की अनुपस्थिति में वह उस तालिका में से चक्रानुमा या सदस्य पीठासीन के रूप में कार्य करते हैं। इसी प्रकार की व्यवस्था लोकसभा में भी है, जहां अध्यक्ष द्वारा अधिक से अधिक दस सदस्यों की एक सभापति तालिका बनाई जाती है। यहाँ पर राज्यसभा में आठ है, यहाँ पर राज्यसभा में छह है, यहाँ पर लोकसभा में दस है।
राज्यसभा का सभापति उपराष्ट्रपति अपना त्याग पत्र राष्ट्रपति को, जबकि उपसभापति सभापति को देता है। तो राज्यसभा का जो यानी चेयरमैन होगा वो अपना त्याग पत्र किसे देगा? राष्ट्रपति को देगा, राष्ट्रपति को देगा, ठीक है ना, ये याद रखिएगा। उपराष्ट्रपति अपना त्याग पत्र राष्ट्रपति को देगा, जबकि उपसभापति सभापति को देता है। लोकसभा का अध्यक्ष अपना त्याग पत्र उपाध्यक्ष को देता है और उपाध्यक्ष अध्यक्ष को देता है। तो लोकसभा में तो अध्यक्ष उपाध्यक्ष को देता है और उपाध्यक्ष अध्यक्ष को देता है, लेकिन राज्यसभा में जो अध्यक्ष होता है या जिसे चेयरमैन कहते हैं, सभापति कहते हैं, वो अपना इस्तीफा किसको देता है? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को देता है। क्योंकि जो सभापति है ये एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होता है राज्यसभा का। टेक्निकली तो वो वाइस प्रेसिडेंट है ना, तो वाइस प्रेसिडेंट किसको अपना शपथ पत्र देगा या अपना जो इस्तीफा देगा, किसको देगा? प्रेसिडेंट को, इसलिए ये व्यवस्था की गई। फिर राज्यसभा के सभापति की शक्तियां व कार्य लोकसभा के स्पीकर के समान है, केवल दो अंतर है। कौन कौन से? राज्यसभा के सभापति को धन विधेयक के संबंध में निर्णय लेने का अधिकार नहीं है। दूसरा, सभापति साधारण विधेयक पर विवाद निपटान के लिए तो के लिए होने वाली जो संयुक्त सदन संयुक्त बैठक है की अध्यक्षता नहीं करता है। तो जो ज्वाइंट सेशन होता है, किसी भी जो सामान्य विधेयक होता है, प्रधान विधेयक होता है, और विवाद निपटारे के लिए होने वाले दोनों सदनों को जो संयुक्त बैठक होती है उसकी अध्यक्षता नहीं करता। उसकी अध्यक्षता कौन करेगा? लोकसभा का स्पीकर ही करेगा। सभापति का कर्तव्य है कि गणपूर्ति न होने पर सदन को स्थगित कर दे या गणपूर्ति होने तक अधिवेशन को निलंबित कर दे। सभापति के पास सदन के कार्य संचालन व्यवस्था बनाने रखने की शक्ति होती है, जिसके प्रयोग के लिए वह किसी न्यायालय की अधिकारिता के अधीन नहीं। राजस्थान के भैरव सिंह शेखावत एकमात्र व्यक्ति हैं जो राज्यसभा में सभापति रह चुके हैं, जबकि रामनिवास मिर्धा एकमात्र व्यक्ति हैं जो उपसभापति रह चुके हैं। राजस्थान के संदर्भ में अगर देखा जाए तो भैरव सिंह शेखावत एकमात्र ऐसे व्यक्ति हैं जो राज्यसभा में सभापति रह चुके हैं, यानी ये वाइस प्रेसिडेंट थे कुल मिला के। और रामनिवास मिर्धा ये एकमात्र व्यक्ति हैं जो उपसभापति यानी वाइस चेयरमैन रह चुके हैं। फिर मार्गरेट अल्वा पहली महिला हैं जो राज्यसभा में उपसभापति बनी थी। नजमा हेपतुल्ला राज्यसभा में सर्वाधिक समय तक लगभग 18 वर्ष तक उपसभापति रही थी, नजमा हेपतुल्ला। फिर सामयिक सभापति यानी चेयरमैन प्रोटेम, तो आर्टिकल 91 एक के अनुसार, आर्टिकल 91 एक के अनुसार सभापति व उपसभापति दोनों के पद रिक्त हों तब राज्यसभा का ऐसा सदस्य जिसको राष्ट्रपति इस प्रयोजन के लिए नियुक्त करे सभापति के पद के कर्तव्य का पालन करता है। इसे चेयरमैन प्रोटेम या सामयिक सभापति चेयरमैन प्रोटेम कहा जाता है। राज्यसभा में पहली बार 24 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को राज्यसभा के सदस्य श्री बनारसी दास को सामयिक यानी चेयरमैन प्रोटेम नियुक्त किया गया था। राज्यसभा के कार्य एवं शक्तियां, तो साधारण विधेयक पर दोनों सदनों की शक्तियां समान हैं। इस विधेयक को किसी भी सदन में रखा जा सकता है, यानी साधारण विधेयक होता है।
राज्यसभा लोकसभा द्वारा पारित विधेयक को छह महीने तक अपने पास रोक सकती है, पर समाप्त नहीं कर सकती है। विवाद की स्थिति में अनुच्छेद 108 के अनुसार दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाई जा सकती है। संविधान संशोधन विधेयक पर दोनों की शक्तियाँ समान हैं। राज्यसभा इसे पारित नहीं करे तो वह समाप्त हो जाता है। धन विधेयक पर लोकसभा ज़्यादा शक्तिशाली है। धन विधेयक केवल लोकसभा में ही प्रस्तुत होता है। राज्यसभा इसे केवल चौदह दिन तक रोक सकती है और उसके बाद यह स्वतः पारित माना जाएगा। राष्ट्रपति के महाभियोग पर राज्यसभा के सभी सदस्य भाग लेते हैं। तो राष्ट्रपति के महाभियोग पर राज्यसभा के सभी सदस्य भाग लेते हैं, माने कि नॉमिनेटेड मेंबर भी भाग लेंगे। उपराष्ट्रपति के चुनाव में राज्यसभा के सभी सदस्य वोट डालते हैं। फिर राज्यसभा की विशिष्ट शक्तियाँ कौन कौन सी हैं? तो आर्टिकल दो सौ उनचास के अनुसार राज्यसभा की राज्य सूची के किसी विषय को राष्ट्रीय महत्व का घोषित कर सकती है। तो राज्यसभा किसी भी राज्य सूची के किसी भी विषय को राष्ट्र, राष्ट्रीय महत्व का घोषित कर सकती है। इसके लिए राज्यसभा उपस्थित व मत देने वाले सदस्यों के दो बटे तीन बहुमत से प्रस्ताव करती है। फिर संसद उस पर कानून बना सकती है। ऐसे प्रस्ताव एक वर्ष तक प्रभावी रहता है। राज्यसभा चाहे तो इसे हर बार एक एक वर्ष के लिए बढ़ा सकती है। अनुच्छेद 312 के अनुसार राज्यसभा उपस्थित व मतदान करने वाले दो तिहाई सदस्यों के बहुमत से प्रस्ताव पारित कर नई अखिल भारतीय सेवा की स्थापना का अधिकार संसद को दे सकती है। राज्यसभा ने इस विशेषाधिकार के तहत उन्नीस सौ इकसठ में भारतीय इंजीनियरिंग सेवा, भारतीय वन सेवा तथा भारतीय चिकित्सा सेवा तथा उन्नीस सौ पैंसठ में दूसरी बार भारतीय कृषि सेवा व भारतीय शिक्षा सेवा के सृजन का अधिकार संसद को दिया है, लेकिन अभी इसका गठन नहीं किया गया। राज्यसभा की, राज्यसभा ही राज्यसभा ही भारत के उपराष्ट्रपति को पद से हटाने के प्रस्ताव को प्रारंभ करती है। राज्यसभा ही राज्यसभा ही भारत के उपराष्ट्रपति को पद से हटाने के प्रस्ताव को प्रारंभ करती है। इसके लिए राज्यसभा तत्कालीन समस्त सदस्यों के बहुमत से प्रस्ताव पारित करती है, जिस पर लोकसभा केवल सहमति देता है। राज्यसभा का गैर संघात्मक लक्षण। तो संघात्मक व्यवस्था में उच्च सदन इकाइयों का प्रतिनिधित्व करता है, यानी स्टेट्स का प्रतिनिधित्व करता है, उनके हितों की रक्षा करता है, जबकि निम्न सदन जनता का प्रतिनिधित्व करता है, ये पीपल्स का रिप्रेजेंटेशन करता है। आदर्श संघ में सभी इकाइयों को समान प्रतिनिधित्व होता है, जबकि भारत में ऐसा नहीं। अधिक जनसंख्या वाले राज्यों को ज़्यादा प्रतिनिधित्व है। फॉर एग्जाम्पल उत्तर प्रदेश को इकतीस सीटें मिली हैं, जबकि असम जैसे देश हैं, असम जैसे जो राज्य हैं उनको केवल एक सीट मिली। ऐसे में राज्यसभा में मतदान होने पर बड़े राज्यों का ही निर्णायक महत्व होता है। संयुक्त राज्य अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, स्विट्जरलैंड में समान प्रतिनिधित्व है, जबकि कनाडा, भारत और जर्मनी में असमान प्रतिनिधित्व है। राज्यसभा का सदस्य होने के लिए उस राज्य का निवासी होना अनिवार्य नहीं है। बाहरी राज्य का व्यक्ति भी, बाहरी राज्य का व्यक्ति कैसे उस राज्य के हित समझेगा? तो एक और इसमें काइंड ऑफ प्रश्न चिन्ह लगाया जाता है कि आपने जो 2003 में ये प्रोविज़न कर दिया कि राज्यसभा का सदस्य होने के लिए उस राज्य का निवासी होना ज़रूरी नहीं है, लेकिन अगर कोई दूसरे व्यक्ति को जो कि उड़ीसा का है, मध्य प्रदेश से आप सांसद बना देते हैं, तो वो कैसे उस राज्य की समस्या को समझेगा, उस राष्ट्र का या उस राज्य का रिप्रेजेंटेशन वो कैसे करेगा? है तो उड़ीसा का, उसकी समस्या नहीं जानता, उसके बारे में कुछ जानता नहीं है, तो कैसे उस राज्य को रिप्रेजेंट करेगा? थोड़ा सा ये कहीं ना कहीं गड़बड़ी है। ये गैर संघात्मक लक्षण है राज्यसभा के। राज्यसभा की प्रासंगिकता पर प्रश्न चिन्ह लगाए जा रहे हैं समय समय पर। पहला प्रश्न चिन्ह यह लगता है क्या संस्था चुनाव हारे हुए राजनीतिज्ञों, वफादार नौकरशाहों तथा सत्तारूढ़ दल के पसंदीदा व्यक्तियों के सामने स्थली। भारत के जो मनमोहन सिंह जी थे प्रधानमंत्री, वो राज्यसभा से ही सांसद थे और तब उनको प्रधानमंत्री बनाया गया था। दूसरा प्रश्न चिन्ह यह लगता है कि धन बल के आधार पर लगाया जाता है कि राज्यसभा चुनाव में क्रॉस वोटिंग होती है, जिससे चुनाव प्रणाली की शुचिता एवं नैतिकता का क्षरण होता है। इसी क्रॉस वोटिंग को रोकने के लिए बाद में राज्यसभा में खुली मतदान प्रणाली को अपनाया गया था। हालाँकि अभी भी क्रॉस वोटिंग धड़ल्ले से होती है। राष्ट्रपति द्वारा बारह मनोनीत सदस्य जिनके मनोनयन का आधार साहित्य, कला, विज्ञान, समाज सेवा में विशेषज्ञता है, क्योंकि यह कार्य राष्ट्रपति स्वविवेक से नहीं करता बल्कि मंत्रिपरिषद की सलाह पर करता है, इसलिए सत्तारूढ़ पार्टी दलीय निष्ठा व विचारधारा के आधार पर मनोनयन करती है, विशेषज्ञता या विधायन की मांग के अनुसार नहीं। लता मंगेशकर, सचिन तेंदुलकर जैसे मनोनीत सदस्य अनुपस्थिति का रिकॉर्ड बनाते रहे हैं और बनाएँगे भी आएँगे अगर उनको चुना जाएगा तो। डी डी बसु ने राज्यसभा की स्थिति व सीमा के बारे में कहा है कि हमारी संवैधानिक प्रणाली में राज्यसभा का स्थान उतना महत्व नहीं रखता जितना आज अमेरिकी सीनेट का है। साथ ही उसकी स्थिति उतनी गिरी हुई भी नहीं है जितनी आज हाउस ऑफ लॉर्ड्स की है। तो डी डी बसु क्या कहते हैं कि राज्यसभा की स्थिति और सीमा के बारे में क्या कहते हैं वो कि हमारी संवैधानिक प्रणाली में राज्यसभा का स्थान उतना महत्व नहीं रखता जितना अमेरिका के सीनेट का है, लेकिन उतनी भी गिरी स्थिति नहीं है जितनी कि हाउस ऑफ लॉर्ड्स की है। हाउस ऑफ लॉर्ड्स जो कि यूके का है, उसकी जो स्थिति है बहुत ही ज़्यादा गिरी। अब हम लोकसभा को समझते हैं। लोकसभा की संरचना के ये लोकसभा की संरचना के बारे में संविधान के अनुच्छेद उन्यासी में उल्लेख किया गया है लोकसभा का, जबकि अनुच्छेद इक्यासी में इसकी संरचना की चर्चा की गई। तो लोकसभा का जो उल्लेख है संविधान के अनुच्छेद उन्यासी में किया गया है, जबकि इसका संरचना के बारे में चर्चा इक्यासी में की गई है। लोकसभा की अधिकतम संख्या पाँच सौ बावन निर्धारित है। 530 प्रतिनिधि राज्यों से, 20 संघ राज्य क्षेत्रों से और दो राष्ट्रपति द्वारा नामित या नाम निर्देशित एंग्लो इंडियन समुदाय से। गोवा गोवा और दमन दीव अधिनियम उन्नीस सौ सतासी द्वारा लोकसभा की अधिकतम संख्या पाँच सौ बावन निश्चित की गई है। वर्तमान लोकसभा में पाँच सौ तिरालीस सदस्य ही हैं, पाँच सौ चौबीस राज्यों से, उन्नीस संघ शासित क्षेत्रों से। राज्य व संघ शासित क्षेत्रों के लोकसभा सदस्यों का चुनाव प्रत्यक्ष रूप से सार्वभौमिक सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार के अनुसार होता है। उन्नीस सौ नवासी में राजीव गांधी सरकार द्वारा किए गए इकसठवें संविधान संशोधन द्वारा मतदान की आयु इक्कीस से घटाकर अठारह कर दी गई। संविधान ने संसद को संघ राज्य क्षेत्रों के प्रतिनिधियों को चुनने की विधि निर्धारण का अधिकार दिया है। इसी के तहत संसद ने उन्नीस सौ पैंसठ में प्रत्यक्ष मतदान की विधि बनाई थी। अगर एंग्लो इंडियन समुदाय का लोकसभा में पर्याप्त प्रतिनिधित्व न हो तो राष्ट्रपति द्वारा दो सदस्यों को नामित या नाम निर्देशित किया जाता है। यह व्यवस्था अनुच्छेद 131 में वर्णित है, पर 104 में संविधान संशोधन द्वारा जो कि 2019 में हुआ, इस व्यवस्था को 2020 के बाद आगे नहीं बढ़ाया गया है। उन्नीस सौ बावन से 2020 तक इनका मनोनयन की व्यवस्था थी, लेकिन अब व्यवस्था खत्म हो गई। अनुच्छेद तीन सौ के अनुसार एंग्लो इंडियन वे हैं जिनके पिता या पितृपक्ष यूरोपीय मूल के हों। पिता या पितृपक्ष यूरोपीय मूल के हों, साधारण शब्दों में यूरोपीय मूल के हों, अर्थात यूरोपीय मूल के पुरुष या भारतीय स्त्री से उत्पन्न संतान जो स्थायी रूप से या स्थायी रूप से भारत में रह रहे हों। अनुच्छेद 331 के प्रावधान के अनुसार 2014 से 19 तक प्रोफेसर रिचर्ड हे केरल के थे, जॉर्ज बाकर पश्चिम बंगाल से लोकसभा में नॉमिनेटेड मेंबर थे एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के, लेकिन सत्रहवीं लोकसभा से जो कि उन्नीस सौ उन्नीस में से जारी है, उसमें कोई एंग्लो इंडियन नहीं है। क्यों? क्योंकि प्रावधान ही खत्म कर दिया गया है ना ये उन्नीस सौ दो हज़ार उन्नीस से एक सौ चार में संविधान संशोधन द्वारा। निर्वाचन, तो लोकसभा के प्रतिनिधि का चुनाव क्षेत्रीय प्रतिनिधित्व के आधार पर प्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा होता है। लोकसभा के पाँच सौ तिरालीस सदस्य first past the post system में अग्रता ही विजेता भी से चुने जाते हैं। हालांकि इस प्रकार की शब्दावली संविधान में उल्लेखित नहीं। First past the post system ये संविधान में ये शब्दावली उपयोग नहीं की गई है, लेकिन जो उनका चुनाव होता है इसी सिस्टम के तहत होता है। यानी कि फॉर एग्जाम्पल पांच प्रतिनिधियों ने या पांच कैंडिडेट्स ने चुनाव लड़ा, पांच कैंडिडेट्स ने चुनाव लड़ा, सभी के सभी ने तीस तीस परसेंट वोट पाए, तीस परसेंट, किसी ने तीस परसेंट, तीस तीस तीस, है ना, तो कितना हुआ तीस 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 नब्बे, मतलब ये ज़्यादा हो गया, लेकिन ठीक है, पच्चीस पच्चीस अगर किसी ने पाए, पच्चीस पच्चीस पच्चीस, मान लो चार कैंडिडेट्स ने लड़ा, पच्चीस पच्चीस परसेंट वोट पाया। तो अब इसमें चुनाव कैसे, मतलब कोई व्यक्ति जीतेगा? तो अगर एक व्यक्ति छब्बीस परसेंट मतदान भी पा गया और तीनों ने पच्चीस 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 प्राप्त किए, उसने छब्बीस प्राप्त कर लिया और तीन लोगों ने पच्चीस पच्चीस प्लस चौबीस प्राप्त किए, तो ये कैंडिडेट 26 वाला जीत जाएगा। भले ही उसने 50 पचास प्रतिशत वोट नहीं प्राप्त किए, 26 परसेंट वोट ही प्राप्त किए, लेकिन क्योंकि तीन जो कैंडिडेट थे जिन्होंने 25, 25 और 24 परसेंट चुनाव में वोट पाया, उनसे ज़्यादा पाया, इसलिए ये जीत जाएगा। ये है first past the post system. तो कुल मिला के यहाँ पर जो माइनॉरिटी कम्युनिटी है उसका प्रतिनिधित्व नहीं हो पाता। इसकी भी बहुत सारी आलोचनाएं हैं first past the post system की, लेकिन फिर भी ठीक है, अब रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी है तो इतना तो चलता है। संपूर्ण देश को जनसंख्या के आधार पर निश्चित क्षेत्रों में विभाजित किया गया है। सीटों का आवंटन करते समय दो बातों का ध्यान रखा गया है, राज्यों के बीच तथा एक ही राज्य के विभिन्न क्षेत्रों के बीच प्रतिनिधित्व में एकरूपता हो। तो राज्यों के बीच तथा एक ही राज्य के विभिन्न क्षेत्रों के प्रति प्रतिनिधित्व में एकरूपता हो, यानी जनसंख्या के आधार पर फॉर एग्जाम्पल किसी राज्य की जनसंख्या दस लाख है, वहां से दस प्रतिनिधि चुने जाते हैं, और किसी राज्य की जनसंख्या एक है तो वहां से कम से कम एक सीट उसको तो दी जाएगी, ऐसा व्यवस्था की गई है। फिर जो विभिन्न फॉर एग्जाम्पल किसी राज्य में दस सीटें हैं और दस क्षेत्र हैं, तो वहां पर भी दस दस हजार की अगर जनसंख्या है तो मतलब कुल मिला के ये है कि राज्यों के बीच भी जो अंतर है या कि एक ही राज्य के विभिन्न जो प्रतिनिधि हैं या विभिन्न क्षेत्रों के प्रतिनिधित्व को में एक रूपता की बात इसमें की जाती है। राज्यों के बीच स्थान आवंटन का प्रावधान उस राज्य पर लागू नहीं होता जहां जनसंख्या साठ लाख से कम है। परिसीमन आयोग या डिलिमिटेशन कमीशन, इसकी व्यवस्था है आर्टिकल 82 में की गई है। तो प्रत्येक दस वर्ष पश्चात, प्रत्येक दस वर्षीय जनगणना के पश्चात सीटों के पुनः समायोजन का प्रावधान इसमें किया गया है। यह परिसीमन दो परिवर्तनों से संबंधित है। पहला, राज्यों को लोकसभा में स्थानों का आवंटन। दूसरा, प्रत्येक राज्य का प्रादेशिक या क्षेत्रीय निर्वाचन क्षेत्रों में विभाजन। तो जनसंख्या के अनुसार सीटों में पुनः समायोजन के लिए अनुच्छेद बयासी में परिसीमन आयोग का प्रावधान किया गया है। इस आयोग की संरचना निम्न प्रकार होगी। तो आयोग का एक अध्यक्ष होगा जो उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश होगा। मुख्य निर्वाचन आयुक्त तथा निर्वाचन आयुक्त इसके पदेन सदस्य होते हैं। निर्वाचन राज्य निर्वाचन आयुक्त भी इसका पदेन सदस्य होता है। लोकसभा तथा विधानसभा के पांच पांच सदस्य इसके सदस्य होंगे, पर इन्हें मतदान का अधिकार नहीं होगा। परिसीमन आयोग का कार्य प्रत्येक जनगणना के बाद लोकसभा और राज्यसभा की सीटों का जनसंख्या के अनुपात में पुनर्सीमांकन करना है। अब तक चार परिसीमन आयोग बन चुके हैं, बावन में, उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ बासठ में, उन्नीस सौ बहत्तर में और सन 2002 में। 2002 में चौथा परिसीमन आयोग न्यायमूर्ति कुलदीप सिंह की अध्यक्षता में बना था। कुलदीप सिंह की अध्यक्षता में बने आयोग ने लोकसभा की कुल सीटों में तथा राज्यों को आवंटित सीटों में कोई परिवर्तन नहीं किया, पर विभिन्न लोकसभा सीटों के आकार को समायोजित किया। यानी इंटरनली जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है तो कुछ ज़िले हटा दिए, कुछ ज़िले जोड़ दिए तो कुल मिला के इंटरनल जो समायोजन था, इंटरनल जो एडजस्टमेंट थी वो की। बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ छिहत्तर में राज्यों को आवंटित लोकसभा सीटों और प्रत्येक राज्य के प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्रों के आकार को वर्ष 2000 तक के लिए स्थिर कर दिया गया था और यह 1971 की जनगणना के आधार पर किया गया था। फिर एट्टी फोर्थ जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुआ 2011 में 2001 में के द्वारा इस प्रतिबंध को 2026 तक बढ़ा दिया गया है, यानी आगामी 25 वर्षों तक कुल सीटों में अर्थात राज्यों को आवंटित सीटों में परिवर्तन नहीं होगा, पर उन्नीस सौ इक्यानवे की जनगणना के आधार पर, उन्नीस सौ इक्यानवे की जनगणना के आधार पर राज्य के प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्रों का क्षेत्र परिवर्तित किया जा सकता है। फिर एट्टी सेवंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट होता है कब? 2003 में द्वारा 2003 में जो अमेंडमेंट होता है एट्टी सेवंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, उसके द्वारा उन्नीस सौ इक्यानवे की बजाय 2001 की जनगणना को आधार बनाया गया, इसके माध्यम से राज्य के प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्रों के पुनर्सीमांकन का प्रावधान किया गया। 2001 की जनगणना के आधार पर अनुसूचित जाति के लिए चौरासी सीटें और अनुसूचित जनजाति के लिए अड़तालीस सीटें, सॉरी सैंतालीस सीटें आरक्षित की गईं। तो एससी के लिए कितनी सीटें हैं? चौरासी, और एसटी के लिए कितनी हैं? सैंतालीस। इस प्रकार से, इस प्रकार से कुल सीटें, इस प्रकार से कुल सीटें तो उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना वाली ही हैं, पर राज्यों के भीतर लोकसभा सीटों का आकार 2011 की जनगणना के आधार पर निश्चित किया गया है। तो कुल सीटें जो हैं वर्तमान में, फॉर एग्जांपल पाँच सौ बावन है, तो वो सीटें उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना के अनुसार ही हैं। मतलब ये है ना कि जनगणना के अनुसार आप जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ेगी तो सीटों की संख्या ही बढ़नी चाहिए, लेकिन सीटें अभी भी उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना के अनुसार ही है पाँच सौ बावन। लेकिन, लेकिन जो इंटरनली जो लोकसभा सीटों का अरेंजमेंट है वो 2001 की जनगणना के अनुसार किया गया है। दोस्तों हम लोकसभा में स्थानों का आरक्षण देखते हैं। लोकसभा में अनुच्छेद तीन सौ तीन सौ तीस के तहत अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति यानी एससी और एसटी के लिए उनकी जनसंख्या के अनुपात में आरक्षण दिया गया है। 2001 की जनगणना के अनुसार वर्तमान में एससी की चौरासी सीटें हैं, एसटी की सैंतालीस सीटें हैं जो कि आरक्षित की गई। संविधान के प्रारंभ में राजनीतिक आरक्षण अनुच्छेद 30, अनुच्छेद 330 और 332 विधानसभा में सीटों का आरक्षण था 31, अनुच्छेद 331 व अनुच्छेद 333। एंग्लो इंडियन को लोकसभा और विधानसभा में आरक्षण केवल 10 वर्ष के लिए था, फिर 10-10 वर्ष बढ़ाया गया। पंचानवे संविधान संशोधन द्वारा 2009 से यह आरक्षण 2020 तक बढ़ाया गया। 104 में संविधान संशोधन द्वारा जो कि उनतीस में हुआ द्वारा अनुच्छेद तीन सौ चौंतीस के माध्यम से एससी व एसटी के आरक्षण अवधि दस वर्ष बढ़ाकर 2020 से 2030 कर दी गई है, पर एंग्लो इंडियन के लिए अवधि नहीं बढ़ाई गई। संविधान में सिर्फ़ राजनीतिक आरक्षण की सीमा की समय सीमा शुरुआत में दस वर्ष थी। अनुच्छेद पंद्रह चार व सोलह चार के तहत क्रमशः शैक्षणिक संस्थानों व लोक नियोजन एवं सरकारी नौकरियों में जो आरक्षण है उसकी कोई समय सीमा नहीं है, केवल राजनीतिक आरक्षण की सीमा दस वर्ष थी। लोकसभा में सिर्फ़ अनुसूचित जाति व जनजाति को ही आरक्षण है, अन्य पिछड़े वर्गों एवं महिलाओं को नहीं। वहीं राज्यसभा में किसी वर्ग को आरक्षण नहीं, हालाँकि अब महिलाओं को आरक्षण मिल जाएगा एक सौ छठ में जो संविधान संशोधन हुआ है उसके द्वारा। लोकसभा में राज्यसभा के कुल 25 स्थान आवंटित हैं, जिसमें से चार अनुसूचित जातियों के लिए, तीन अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षित है। सॉरी, राजस्थान में लोकसभा में लोकसभा में राजस्थान में कुल 25 सीटें हैं, जिनमें से चार अनुसूचित जातियों के लिए, चार एससी के लिए और तीन एसटी के लिए आरक्षित हैं, जबकि राज्यसभा में राजस्थान को 10 सीटें मिली हैं। ज्ञात रहे कि पहली लोकसभा में 10 नाम निर्देशित सदस्य थे, जिनमें से छह जम्मू कश्मीर से, दो आंग्ल भारतीय, एक असम के जनजातीय क्षेत्रों और एक अंडमान व निकोबार से थे। लोकसभा के लिए अर्हताएँ व निहरताएँ यानी योग्यताएँ और अयोग्यताएँ क्या क्या हैं लोकसभा के सदस्य के लिए? तो लोकसभा और राज्यसभा की अर्हताएँ और निहरताएँ समान हैं, बस उम्र का फासला है। राज्यसभा की सदस्यता के लिए आयु तीस वर्ष व उससे अधिक होनी चाहिए, जबकि लोकसभा का सदस्य बनने के लिए आपको 25 वर्ष या उससे अधिक की आयु का व्यक्ति होना चाहिए। लोकसभा प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के अनुसार अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित स्थानों का उम्मीदवार उन्हीं जातियों से संबंधित होना चाहिए। यानी कि एस सी एस टी जो सीट आरक्षित है तो वहां पर उम्मीदवार S C S T community का ही होगा। ऐसा नहीं है कि दूसरी कम्युनिटी का लोग आके इसमें दावा कर सके। अनुच्छेद 102 में उस प्रावधान का उल्लेख है जिसके आधार पर संसद सदस्य की सदस्यता समाप्त की जा सकती है। पहला, लाभ का पद ग्रहण कर रहा हो वो। दूसरा, दिवालिया हो जाने पर। तीसरा, अक्षमता आ जाने पर। चौथा, भारत का नागरिक नहीं होने पर। और चौथा या पांचवा, दल बदल करने पर। तो अनुच्छेद 103 के तहत दल बदल को छोड़कर अन्य आधारों पर राष्ट्रपति संसद सदस्य की सदस्यता को समाप्त करते हैं। यानी कि दल बदल को छोड़कर जो अन्य आधारों पर अगर किसी संसद की या किसी सांसद की सदस्यता जाती है तो वो राष्ट्रपति उसको, उसकी सदस्यता को समाप्त करते हैं। ये आर्टिकल 103 में दिया हुआ है। अनुच्छेद 103 में यह स्पष्ट उल्लेखित है कि राष्ट्रपति चुनाव आयोग की अनुशंसा पर इस संदर्भ में निर्णय लेते हैं। राष्ट्रपति को चुनाव आयोग का परामर्श मानना अनिवार्य है। इस संदर्भ में राष्ट्रपति द्वारा लिए गए निर्णय के विरुद्ध न्यायालय में अपील नहीं की जा सकती।
संसद के जन प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के तहत समय समय पर निम्नलिखित अन्य अयोग्यताएँ भी निर्धारित की गई हैं, अनुच्छेद 327 के तहत प्राप्त शक्तियों के द्वारा। तो और कौन सी जो अयोग्यताएँ हैं, वह चुनावी अपराध या चुनाव में भ्रष्ट आचरण के लिए दोष सिद्ध ना हो, यानी चुनावी अपराध यानी पॉलिटिकल जो इलेक्शन करप्शन में वो इन्वॉल्व ना हो बेसिकली, या उसका दोष सिद्ध ना हो, उसे किसी न्यायालय द्वारा दो वर्ष से अधिक कैद की सजा न दी गई हो, उसे निर्धारित समय सीमा में चुनावी खर्चा का ब्यौरा दिया होना आवश्यक है। तो राजस्थान में विधायक की खर्च सीमा चालीस है, तो राजस्थान में कोई भी विधायक चालीस लाख तक खर्चा कर सकता है, लोकसभा में पंचानवे लाख। उसे सरकारी सेवा में भ्रष्टाचार या अविश्वसनीयता के कारण पद से न हटाया गया हो और सरकारी ठेकों या सरकारी कार्यों के क्रियान्वयन में आर्थिक हित न रखता हो और सरकार की वित्तीय भागीदारी वाले निगम या कंपनी में निवेशक या अन्य किसी पद पर न हो। विशेष तथ्य यह है कि दिल्ली या पुडुचेरी सहित किसी भी संघ राज्य क्षेत्र की विधानसभा का सदस्य होने की न्यूनतम आयु का प्रावधान संसद में न होकर संघ राज्य क्षेत्र अधिनियम उन्नीस सौ तिरसठ की धारा चार के अंतर्गत है, जो कि पच्चीस वर्ष। जबकि प्रशासक या उपराज्यपाल की आयु का संविधान व उक्त अधिनियम में कोई उल्लेख नहीं। यह प्रावधान यह प्रावधान जम्मू कश्मीर संघ राज्य क्षेत्र पर भी लागू होता है। दोहरी सदस्यता तो जन प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन में दोहरी यानी डुअल मेंबरशिप की संदर्भ में प्रावधान किए गए हैं। तो अगर कोई व्यक्ति दो सदनों में एक साथ निर्वाचित हो जाता है, यानी पहले वो राज्यसभा में होता है फिर लोकसभा में हो जाता है, तो दस दिन में उसे सूचना देनी होगी वह किस सदन की सदस्यता रखना चाहता है। उसे राज्यसभा की रखना है तो राज्यसभा की रख ले, लोकसभा की रखना है तो लोकसभा की रख ले, और दस दिन के अंदर बता दो। अगर वह सूचना नहीं देता है तो उसकी राज्यसभा की सदस्यता समाप्त हो जाएगी। यदि किसी सदन का वर्तमान सदस्य दूसरे सदन के लिए निर्वाचित होता है तो उसके पहले से निर्वाचित सदन की सदस्यता समाप्त हो जाएगी। तो मान लो अगर कोई व्यक्ति राज्यसभा में है और वो लोकसभा के लिए निर्वाचित हो जाता है तो राज्यसभा की सदस्यता अपने आप खत्म हो जाएगी। या कोई लोकसभा में है, राज्यसभा के लिए निर्वाचित हो जाता है तो लोकसभा की सदस्यता समाप्त हो जाएगी। यदि किसी सदन का वर्तमान सदस्य दूसरे सदन के लिए निर्वाचित होता है तो उसके पहले निर्वाचित सदन की सदस्यता समाप्त हो जाएगी। अगर कोई व्यक्ति एक ही सदन में दो सीटों पर चुना जाता है तो उसे स्वेच्छा से एक सीट को छोड़ना होगा, अन्यथा दोनों सीटें रिक्त हो जाएँगी। तो जब आ, जो 2014 में मोदी जी ने दो सीटों से चुनाव लड़ा था, वाराणसी से और I think Vadodara seat से लड़ा था, तो दोनों सीटों पर जब वो जीत गए थे तो बड़ौदा सीट उन्होंने छोड़ दी थी। एक सीट एक साथ संसद या राज्य विधानमंडल के सदस्यों का सदस्य नहीं हो सकता है। तो एक व्यक्ति एक व्यक्ति एक साथ संसद या राज्य विधानमंडलों के सदनों का अध्यक्ष या सदस्य नहीं हो सकता है। इन द सेंस कि कोई भी व्यक्ति या तो विधायक रहेगा या तो सांसद रहेगा, विधायक या सांसद दोनों नहीं हो सकता।
अगर ऐसा होता है तो उसे चौदह दिनों में विधानमंडल की सीट खाली करनी होगी, वरना उसकी संसद सदस्यता समाप्त हो जाएगी। और अगर ऐसा हो जाता है तो उसे अपनी जो विधायक है उसकी सीट को वेकेंट करना पड़ेगा, अन्यथा अगर वेकेंट नहीं करता है तो उसकी जो सांसद की सीट है वो समाप्त हो जाएगी। अन्य आधार पर स्थान रिक्त होना, दोहरी सदस्यता के अलावा अन्य आधार हैं दल बदल या अन्य निहरताएं, दल बदल या अन्य निहरताएं। दूसरा है पद त्याग। तो लोकसभा का सदस्य स्पीकर लोकसभा जो अध्यक्ष होते हैं को राज्यसभा के सदस्य सभापति को संबोधित त्यागपत्र देते हैं। तो अगर दो सदस्यता के अलावा अन्य आधार कौन कौन से हैं पद रिक्त होने के, या तो आपने दल बदल लिया हो या कुछ अन्य निहरताएं आपके पास आ गई हैं। दूसरा, आपने पद त्याग दिया हो तो लोकसभा के जो सदस्य हैं वो स्पीकर को और राज्यसभा के सदस्य चेयरमैन को अपना त्यागपत्र देते हैं। अगर वह राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति या राज्यपाल का पद ग्रहण कर ले तो वे उसको लोकसभा या राज्यसभा की या विधानमंडल की सदस्यता छोड़नी पड़ेगी। अनुपस्थिति, सदन की अनुमति के बिना साठ दिन से अवधि, साठ दिन से अधिक की अवधि के लिए अगर सदन सभी बैठकों में कोई व्यक्ति अनुपस्थित रहता है तो उसकी संसद सदस्यता समाप्त कर दी जा सकती है। संविधान के अनुच्छेद एक सौ एक चार में यह उपबंध है कि यदि संसद के किसी भी सदन का कोई सदस्य साठ दिन की अवधि तक सदन की अनुमति के बिना सदन की सभी बैठकों से अनुपस्थित रहता है तो सदन उसके स्थान को रिक्त कर सकती है। ज्ञात रहे यह अधिकार किसी पदाधिकारी को नहीं अपितु स्वयं संसद को या स्वयं सदन को दिया गया है। यह संवैधानिक उपबंध केवल डायरेक्टिव है, मैंडेटरी नहीं है। तो अगर साठ दिन के बाद तक भी कोई व्यक्ति बिना सूचना के बाहर रहता है या सदन की कार्यवाही में उपस्थित नहीं रहता है तो सदन उसे बर्खास्त कर, कर, कर सकती है, उसकी सदस्यता को ले सकती है। लेकिन ये डायरेक्टिव है कि ऐसा कर सकती है, है ना, ऐसा कर ही देगी ऐसा कोई प्रावधान नहीं, मतलब मैंडेटरी नहीं है। हाँ, ऐसा किया जा सकता है। सबसे पहले लोकसभा ने अपने सदस्य को लगातार साठ दिन अनुमति के बिना अनुपस्थित रहने पर अयोग्य घोषित किया था, ना कि राज्यसभा ने। तो सबसे पहले सबसे पहले लोकसभा ने अपने सदस्य को लगातार साठ दिन अनुमति के बिना अनुपस्थित रहने पर अयोग्य घोषित किया था, ना कि राज्यसभा ने। पाँच दिसंबर उन्नीस सौ छप्पन को लोकसभा की बैठकों से सदस्यों की अनुपस्थिति संबंधी समिति लोकसभा सभापति द्वारा पेश किए गए प्रस्ताव के अंतर्गत श्री एस एन महापात्रा पहली लोकसभा के सदस्य के स्थान को अनुच्छेद एक सौ एक चार के अधीन रिक्त घोषित किया गया था। ऐसे महानुभाव कौन थे? श्री एस एन महापात्रा, जिनको उनके स्थान को रिक्त घोषित कर दिया गया था अनुच्छेद एक सौ एक चार के तहत। अभी तक राज्यसभा में अनुपस्थिति के कारण स्थान रिक्त होने का एक मामला हुआ है। 21 दिसंबर 2000 को संसदीय कार्य एवं सूचना मंत्री द्वारा राज्यसभा में पेश किए गए प्रस्ताव के आधार पर श्री बरजिंदर हमदर्द को लगातार 60 दिन तक राज्यसभा से अनुपस्थित होने पर अनुच्छेद एक सौ एक चार के अधीन अयोग्य घोषित कर दिया गया था। बरजिंदर सिंह हमदर्द और श्री एस एन महापात्रा, दो ऐसे लोग हैं। तो एस एन महापात्रा को लोकसभा से और श्री बरजिंदर सिंह हमदर्द को राज्यसभा से 60 दिन से अधिक अनुपस्थित होने के कारण डिस्क्वालीफाई कर दिया गया था। दल बदल के आधार पर जो डिस्क्वालिफिकेशन है उनको देखते हैं। दल बदल से संबंधित अयोग्यताओं का निर्धारण दसवीं अनुसूची के अनुसार होता है, जो बा जो 52 जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुआ था उन्नीस सौ पचासी में द्वारा जोड़ी गई हैं। इसमें निम्न प्रावधान है। तो अगर कोई व्यक्ति स्वेच्छा से उस दल की सदस्यता त्याग देता है जिस दल के टिकट पर वह चुना गया था, तो दल बदल माना जाएगा। तो अगर कोई व्यक्ति कांग्रेस की टिकट से चुनाव लड़ता है और चुनाव जीत जाता है और उसकी सदस्यता छोड़ देता है, कांग्रेस पार्टी की सदस्यता छोड़ देता है, तो उसे उस सीट के लिए वेकेंट माना जाएगा, दल बदल माना जाएगा और उस पर दल बदल कानून लगाया जा सकता है। अगर किसी सदस्य को उसका दल निष्कासित कर देता है तो उसकी सदस्यता पर कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर दल ने निष्कासित कर दिया तो उसकी सदस्यता पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन स्वयं अगर आप निकल गए तब फिर आपके खिलाफ दल बदल कानून लग जाएगा। अगर पीठासीन अपने दल की सदस्यता त्यागता है तो उस पर यह प्रावधान लागू नहीं होगा। तो अगर जो स्पीकर है इनके अपनी सदस्यता को त्याग देता है, अपने दल की सदस्यता को त्याग देता है, तो उस पर यह प्रावधान नहीं लगेगा, उसको इम्यून रखा गया। अगर वह अपने दल, अगर वह अपने राजनीतिक दल द्वारा दिए गए निर्देशों के विरुद्ध सदन में वोट करता है या मतदान नहीं करता है तथा पंद्रह दिन में उसका दल उसे माफ नहीं करता है तो यह दल बदल माना जाएगा। तो अगर कोई व्यक्ति ने क्रॉस वोटिंग की और पंद्रह दिन के अंदर उसके दल ने उसे माफ नहीं किया तो इसे दल बदल माना जाएगा। अगर निर्दलीय सदस्य अपने निर्वाचन के बाद किसी राजनीतिक दल का सदस्य हो जाता है, तो जो निर्दलीय सदस्य है, फॉर एग्जाम्पल कोई व्यक्ति निर्दलीय चुनाव लड़ा और जीत गया और फिर वो बीजेपी में आ गया, तो ये दल बदल कानून उस पर भी लग जाएगा। यदि सदन का कोई नाम निर्देशित सदस्य अपना स्थान ग्रहण करने की तारीख से छह माह की समाप्ति के पश्चात किसी राजनीतिक दल में सम्मिलित हो जाता है तो दल बदल नहीं माना जाएगा। तो कोई मेंबर जिसे नॉमिनेट किया गया तो उसके पास ये ऑप्शन है कि आप छह महीने के भीतर किसी भी पार्टी में शामिल हो सकते हो, और अगर उसके बाद आप किसी पार्टी में शामिल होते हैं तो आपको फिर डिस्क्वालिफिकेशन झेलना पड़ेगा एंटी डिफेक्शन लॉ के तहत। यदि वह अपने नॉमिनेशन की तारीख से किसी राजनीतिक दल का सदस्य है तो उसे उसके पश्चात उस दल का सदस्य समझा जाएगा, और अगर वह नॉमिनेशन की तारीख से ही किसी दल का सदस्य है तो उसे उस दल का सदस्य समझा जाएगा।
दसवीं अनुसूची के तहत दल बदल संबंधी अयोग्यता के प्रश्नों का निपटारा राज्यसभा में सभापति तथा लोकसभा में अध्यक्ष करता है, पर उसका निर्णय अंतिम नहीं होता। उन्नीस सौ बानबे में किहोतो होलोहान केस में के बाद इसके निर्णय को न्यायालय में चुनौती दी जा सकती है, अर्थात सदन के अध्यक्ष के दल बदल संबंधी निर्णय की न्यायिक समीक्षा यानी जुडिशियल रिव्यू किया जा सकता है। सदन का अध्यक्ष दल परिवर्तन को संज्ञान में तभी लेता है जब सदन का कोई सदस्य इसकी शिकायत करता है। माने अपने से सुओ मोटो कॉग्निजेंस नहीं लिया जा सकता, सुओ मोटो संज्ञान नहीं लिया जाता, जब कोई सदस्य शिकायत करेगा तभी वो इसके संज्ञान लेगा। किहोतो होलोहान बनाम जा चिल्हूवाद जो कि उन्नीस सौ बानवे में हुआ था, इस बात में सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया कि दल बदल से संबंधित विधायक के अध्यक्ष या विधायिका के अध्यक्ष या सभापति के निर्णय की न्यायिक समीक्षा हो सकती है। अध्यक्ष उड़ीसा विधानसभा बनाम उत्कल केसरी परिंदा केस 2013 में हुआ था। जनवरी 2013 में उच्चतम न्यायालय ने अध्यक्ष उड़ीसा उच्च न्यायालय के निर्णय को सही ठहराते हुए उड़ीसा विधानसभा बनाम उत्कल केसरी परिंदा केस में निर्णय दिया कि न केवल सदन का सदस्य बल्कि ऐसा करने का इच्छुक कोई भी व्यक्ति अध्यक्ष सभापति के संज्ञान में यह बात लाने का हकदार होगा कि सभा का कोई सदस्य भारत के संविधान की दसवीं अनुसूची के अंतर्गत अयोग्य है। फिर बानवा जो संविधान संशोधन हुआ था बावनवा उन्नीस सौ पचासी में, इसमें दसवीं अनुसूची को जोड़ा गया था और इक्यानवा जो संविधान संशोधन हुआ था 2003 में, ये भी दल बदल से संबंधित ही है। तो बावनवा यानी 52 और 91 जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है क्रमशः उन्नीस सौ पचासी और 2003 वाले दोनों दल बदल से संबंधित हैं। बेसिकली इसमें दल बदल वाले कानून में 2003 में थोड़ा सा जो स्ट्रिक्टनेस है और ज़्यादा बढ़ाई गई थी। तो इक्यानवा जो संविधान संशोधन हुआ था 2003 में, जहां मंत्रिपरिषद का आकार निश्चित किया गया था, यानी कि 15% से ज़्यादा नहीं हो सकती है मंत्रिपरिषद का आकार, चाहे विधानसभा हो चाहे लोकसभा हो, तो उसमें निश्चित किया गया था नाइन्टी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के द्वारा। वहीं दसवीं अनुसूची से यह भी हटा दिया गया था कि किसी दल में एक बटे तीन सदस्यों की टूट अयोग्यता नहीं है, अर्थात अब कोई ऐसी कोई छूट नहीं है, अब दो बटे तीन सदस्यों को ही करना होगा। यानी कि पहले एक बटे तीन अगर सदस्य कोई मान लो फॉर एग्जांपल किसी दल के राज्यसभा में तैंतीस सदस्य हैं, तो अगर एक बटे तीन सदस्य पहले यानी बावन में संविधान संशोधन के द्वारा एक बटे तीन सदस्य अगर टूट कर कहीं और चले जाते थे तो उनकी जो सदस्यता है रक्त नहीं होती थी। यानी कि इसमें जो ग्यारह सदस्य हैं अगर टूट के कहीं और चले जाएं तो उनकी सदस्यता रक्त नहीं होती थी। लेकिन एक बटे तीन ये बहुत कम था, तो इसको दो बटे तीन कर दिया गया। अब इसको दो बटे तीन कर दिया गया है, यानी कि अब कम से कम 22 सदस्यों को टूटना होगा 33 में से, तब जाके एंटी डिफेक्शन लॉ उन पर नहीं लगेगा, अन्यथा 21 भी टूटे तो उन पर एंटी डिफेक्शन लॉ लग जाएगा। ये बात जो इक्यानवे संविधान संशोधन हुआ था 2003 में, उसके द्वारा जोड़ी गई थी। अब बात क्या है, किसी राजनीतिक दल के विलय की स्थिति में दल परिवर्तन के आधार पर निर्भरता लागू नहीं होगी। अगर फॉर एग्जाम्पल बहुत सारे जो दल हैं आपस में विलय कर लेते हैं, फॉर एग्जाम्पल बीजेपी में बहुत सारे दल विलय कर लेते हैं, तो उनकी इस प्रकार से उनकी सदस्यता नहीं जाएगी। तथापि संबंधित विधान दल के दो तिहाई से अधिक सदस्यों को इस तरह के विलय के लिए सहमत होना चाहिए। फिर जो व्यक्ति लोकसभा के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष अथवा राज्यसभा के उपसभापति अथवा किसी राज्य की विधान परिषद के सभापति या उपसभापति अथवा किसी राज्य के विधान सभा के अध्यक्ष या उपाध्यक्ष पद पर निर्वाचित हुआ है, अयोग्य नहीं होगा यदि वह ऐसे पद पर अपने निर्वाचन के कारण ऐसे राजनीतिक दल की जिसकी वह ऐसे निर्वाचन के ठीक पहले सदस्य था, अपनी स्वेच्छा से सत्ता छोड़ देता है और उसके पश्चात जब तक वह पद धारण किए रहता है तब तक वह उस राजनीतिक दल में पुनः शामिल नहीं होता है या दूसरे राजनीतिक दल का सदस्य नहीं बनता है, या वह अपने उक्त पद पर न रहने के पश्चात ऐसे राजनीतिक दल में पुनः सम्मिलित हो जाता है। तो इसमें बेसिकली ये कहा गया है कि जो अगर स्पीकर है, डिप्टी स्पीकर है, या ऐसे ही जो राज्यसभा या कि जो राज्यों में स्पीकर डिप्टी स्पीकर होते हैं, या राज्यसभा में जो वाइस चेयरमैन होता है, ये अगर अपने पद से इस्तीफा देते हैं या अपने दल की सदस्यता छोड़ देते हैं तो इनकी जो सांसदी है या इनकी जो विधायकी है नहीं जाएगी। कुल मिला के बात ये है। लोकसभा की अवधि, तो लोकसभा एक अस्थायी सदन है। इसकी अवधि आम चुनाव के बाद हुई पहली बैठक से पाँच वर्ष तक होती है। इसके बाद वह स्वतः विघटित हो जाती है। राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की सलाह पर इसे पाँच साल से पहले भी विघटित कर सकता है। राष्ट्रपति के इस निर्णय की न्यायिक समीक्षा नहीं हो सकती, है ना। राष्ट्रीय आपातकाल अनुच्छेद तीन सौ बावन की स्थिति में इसकी अवधि एक बार में एक वर्ष तक बढ़ाई जा सकती है। ऐसा कितनी भी बार किया जा सकता है, पर आपातकाल के खत्म होने पर यह अवधि छह महीनों से अधिक नहीं हो सकती। अगर किसी सदस्य की किन्हीं कारणों से पद रिक्त हो जाता है तो उन्हें तो नए सदस्य का चुनाव छह माह में करवाना होता है। अगर सदन की अवधि छह माह से कम है तो ऐसा करवाना अनिवार्य नहीं। तो फॉर एग्जाम्पल अभी जो लोकसभा के चुनाव होने हैं तो जनवरी में कोई सदस्य उसकी सदस्यता चली गई या पद रिक्त हो गया, तो अब जरूरी नहीं है कि फिर उससे चुनाव हो। अब जो लोकसभा चुनाव है उसमें ही उस सीट के लिए चुनाव करा लिए जाएंगे। तो ये बात है। नया सदस्य विघटन तभी बनता है, नया सदस्य विघटन तक ही बनता है, यानी शेष अवधि तक। तो मतलब जो नया सदस्य है, फॉर एग्जाम्पल उपचुनाव हुए दो साल बाद, दो साल तक किसी ने सेवा दी और उसके बाद उसकी मृत्यु हो गई या किन्हीं कारणों से उसने पद छोड़ दिया, तो जो नया सदस्य बनेंगे वो तीन साल तक ही सदस्य रह पाएगा, पाँच साल तक के लिए नहीं। ये बात इसमें कही जा रही। निर्वाचित सदस्यों द्वारा शपथ ग्रहण, तो संसद के तो निर्वाचित सदस्यों द्वारा शपथ ग्रहण, संसद के दोनों सदनों के प्रत्येक सदस्य अपना स्थान ग्रहण करने से पूर्व तीसरी अनुसूची में वर्णित प्रारूप के अनुसार राष्ट्रपति या उसके द्वारा नियुक्त व्यक्ति के समक्ष शपथ लेते हैं। राज्यसभा में आमतौर पर उपराष्ट्रपति तथा लोकसभा में यह शपथ प्रोटेम स्पीकर दिलवाता है। संसद के सदस्य ये भारत के संविधान के प्रति श्रद्धा और निष्ठा की शपथ लेते हैं। भारत की प्रभुता, भारत की प्रभुता एवं अखंडता की अक्षुण्णता बनाए रखने की शपथ लेते हैं फिर तथा कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन की शपथ लेते हैं। सदस्यों की शपथ या प्रतिज्ञान, सदस्य दो प्रकार की शपथ लेता है। पहला अनुच्छेद चौरासी ए के अंतर्गत निर्वाचन में अभ्यर्थी के रूप में नामांकन पत्र भरते समय निर्वाचन आयोग द्वारा इस निमित्त किसी व्यक्ति के समक्ष। दूसरा अनुच्छेद निन्यानवे के उपबंधों के अधीन निर्वाचन निर्वाचित होने के पश्चात सदन में स्थान ग्रहण करने से पूर्व राष्ट्रपति या उसके द्वारा इस निमित्त नियुक्त व्यक्ति के समक्ष शपथ लेते हैं। दोनों प्रकार की शपथ या प्रतिज्ञान का प्रारूप संविधान की तीसरी अनुसूची में दिया गया है। कोई भी व्यक्ति अनुच्छेद निन्यानवे के शपथ या प्रतिधान के बिना सदन की कार्यवाही में भाग लेता है या मत देता है तो प्रत्येक दिन पाँच सौ रुपये उसको जुर्माना देना पड़ेगा। अनुच्छेद एक सौ चार में ऐसा लिखा हुआ है। लोकसभा के पदाधिकारी तो प्रोटेम स्पीकर सबसे पहले आते हैं। लोकसभा चुनाव के बाद लोकसभा के प्रथम सत्र में राष्ट्रपति द्वारा सबसे वरिष्ठ सदस्यों में से किसी एक को सामयिक अध्यक्ष यानी प्रोटेम स्पीकर नियुक्त किया जाता है। प्रोटेम स्पीकर के दो कार्य होते हैं। यह नए सदस्यों को शपथ दिलाता है, तो एक पहला क्या है कि यह नए सदस्यों को शपथ दिलाता है, दूसरा नए अध्यक्ष का चुनाव करवाता है। तो ये नए सदस्यों को शपथ दिलाता है, पहला कार्य है इसका। दूसरा ये नए अध्यक्ष का चुनाव करवाता है। इन कार्यों के बाद इसका पद समाप्त हो जाता है। भारत के प्रथम प्रोटेम स्पीकर कौन थे? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। सोलहवीं लोकसभा जो कि 2014 से 19 के बीच में रही के प्रोटेम स्पीकर कौन थे? कमलनाथ, जो छिंदवाड़ा मध्य प्रदेश से जीत कर आए थे। सत्रहवीं लोकसभा के प्रोटेम स्पीकर वीरेंद्र कुमार स्वर्ण थे, जो मध्य प्रदेश टीकमगढ़ से भाजपा सांसद थे। प्रोटेम स्पीकर को स्वयं राष्ट्रपति राष्ट्रपति भवन में शपथ दिलाते हैं। राष्ट्रपति उसे लोकसभा सदस्य की शपथ दिलाता है, न कि प्रोटेम स्पीकर के पद की। तो राष्ट्रपति उसे लोकसभा सदस्य की शपथ दिलवाता है, न कि प्रोटेम स्पीकर के पद की। क्यों? क्योंकि प्रोटेम स्पीकर जैसा शब्द, जैसा कोई काइंड ऑफ वो है नहीं संविधान में ऐसा कोई। प्रोटेम स्पीकर अर्थात सामयिक अध्यक्ष का कार्य केवल निर्वाचित सदस्यों को शपथ दिलाना मात्र नहीं है। जब अध्यक्ष और उपाध्यक्ष दोनों के पद रिक्त हो जाते हैं तो लोकसभा का ऐसा सदस्य जिसे राष्ट्रपति इस प्रयोजन के लिए नियुक्त करे, उस पद के कर्तव्यों का निर्वहन करता है अनुच्छेद पंचानवे एक के तहत। इस प्रकार नियुक्त किए गए व्यक्ति को सामयिक अध्यक्ष या प्रोटेम स्पीकर कहा जाता है और इस नाम की वजह से ही उसके सभा द्वारा चयनित अध्यक्ष से भिन्न होने का पता चलता है। यानी कि जो फॉर एग्जाम्पल स्पीकर भी नहीं है, डिप्टी स्पीकर भी नहीं है, तो अन्य जो व्यक्ति प्रिसाइड करेगा लोकसभा को तो उसे प्रोटेम स्पीकर कहा जाएगा। इससे कि ये काइंड ऑफ डिफ्रेंसिएशन हो सके कि स्पीकर कौन है, डिप्टी स्पीकर कौन है और प्रोटेम स्पीकर या अन्य व्यक्ति वो किस हैसियत से बैठा है स्पीकर की पोस्ट पे।
नियुक्ति होने के बाद प्रोटेम स्पीकर तब तक अपने पद पर रहता है जब तक कि अध्यक्ष का चयन नहीं हो जाता है। अध्यक्ष का चयन जब हो गया यानी स्पीकर का चयन हो गया तो अपने पद वो त्याग देगा या स्वतः उसका पद समाप्त हो जाएगा। संविधान तथा लोकसभा प्रक्रिया नियमों के अंतर्गत तथा अन्यथा प्रोटेम स्पीकर को वे सारी शक्तियां प्राप्त हैं जो अध्यक्ष को होती हैं, तथापि वह तभी तक कार्य करता है जब तक लोकसभा द्वारा अध्यक्ष का चयन नहीं कर लिया जाता है। समानतः लोकसभा के सबसे वरिष्ठ सदस्य को सामयिक अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया जाता है तथा आम निर्वाचनों के बाद अभी तक अपनाई गई परिपाटी के अनुसार ऐसी नियुक्ति के संबंध में राष्ट्रपति के आदेश संसदीय कार्य मंत्रालय द्वारा प्राप्त किए जाते हैं। गोविंद दास दूसरी, तीसरी, चौथी और पांचवी लोकसभा तथा इंद्रजीत गुप्त दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं और तेरहवीं लोकसभा में चार चार बार प्रोटेम स्पीकर रह चुके हैं। स्पीकर तो संविधान के अनुच्छेद तिरानवे के अनुसार लोकसभा अपनी पहली बैठक के पश्चात राष्ट्रपति द्वारा निर्धारित, राष्ट्रपति द्वारा याद रखिएगा, राष्ट्रपति द्वारा निर्धारित तारीख को अपने सदस्यों में से एक अध्यक्ष स्पीकर का चुनाव करता है। चुनाव साधारण बहुमत से ही होता है। उन्नीस सौ बावन से मतपत्रों द्वारा लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव कराने की पद्धति छोड़ दी गई है। अब चुनाव लोकसभा में खुले मतदान द्वारा होता है। लोकसभा अध्यक्ष की शपथ का प्रावधान नहीं है, यह केवल लोकसभा सदस्य के रूप में ही प्रोटेम स्पीकर के समक्ष शपथ लेता है। लोकसभा अध्यक्ष का वेतन चार लाख रुपए है। फिर राज्यसभा का उपसभापति, लोकसभा का अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष, विधानसभा का अध्यक्ष व उपाध्यक्ष, विधान परिषद का सभापति और उपसभापति को अपना पद संभालने की शपथ नहीं लेनी पड़ती है, ना ही प्रतिज्ञान करना पड़ता है। वह संबंधित सदन के सदस्य के नाते ही शपथ लेता है और प्रतिज्ञान लेता है। तो चूंकि सदस्य के रूप में उसे शपथ पहले ही ले ली है तो स्पीकर की अलग से शपथ नहीं ली जाती, ये बात है। लोकसभा अध्यक्ष का कार्यकाल नवीन लोकसभा की प्रथम बैठक से पूर्व तक होता है, अर्थात लोकसभा का विघटन होने पर स्पीकर का पद समाप्त नहीं होता है, क्योंकि उसे लोकसभा सचिवालय का कार्य भी देखना होता है। तो जब से नई संसद का, जैसे मान लो अभी जो आ, संसद है, जो अभी काइंड ऑफ जो गवर्नमेंट थी, तो अभी जो संसद चल रही थी, लोकसभा चल रही थी, उसके जो स्पीकर थे ओम बिरला जी, अभी उनका कार्यकाल समाप्त नहीं हुआ है। उनका कार्यकाल तब समाप्त होगा जब नया स्पीकर चुन लिया जाएगा, उस दिन से वो अपना पद त्याग देंगे। तो यही बात है। भारत में ब्रिटेन की तरह एक बार अध्यक्षता के लिए अध्यक्ष वाला प्रावधान नहीं है। तो ब्रिटेन में क्या होता है कि अगर कोई व्यक्ति एक बार अध्यक्ष बन गया तो उसे मृत्यु पर्यंत या जब तक वो पद छोड़ ना दे तब तक अध्यक्ष माना जाता है, तब तक वो अध्यक्ष रहता है। लेकिन भारत में ऐसा नहीं है, ना ही यहाँ स्पीकर आमतौर पर स्पीकर बनने के बाद अपने दल की सदस्यता त्यागते हैं। तो भारत में जो स्पीकर है, फॉर एग्जाम्पल जो ओम बिरला है, उन्होंने बीजेपी की सदस्यता तो नहीं छोड़ी थी, अभी भी वो बीजेपी के सांसद हैं, तो यही बात है। जबकि ब्रिटेन में जो स्पीकर है वो अपने पार्टी की सदस्यता को त्याग देता है। सोमनाथ चटर्जी इसके अपवाद हैं, जो यूपीए प्रथम सरकार में स्पीकर थे। अब ब्रिटेन में भी यही परंपरा, ब्रिटेन में भी यह परंपरा समाप्त हो गई है धीरे धीरे, तो ब्रिटेन भी भारत से सीख गया है। तो संविधान में निम्न पदों के लिए चयन चूज शब्द का प्रयोग किया गया है, ना कि निर्वाचन इलेक्शन शब्द का। संविधान में इन पदों के लिए जो निम्नलिखित पद हैं इनके लिए चूज या चयन शब्द का प्रयोग किया गया है, ना कि निर्वाचन शब्द का। कौन कौन से? राज्यसभा का उपसभापति आर्टिकल 89 टू के तहत, लोकसभा का अध्यक्ष उपाध्यक्ष आर्टिकल 93 के तहत, राज्य विधानसभा का अध्यक्ष उपाध्यक्ष आर्टिकल एक सौ सत्तर के तहत और राज्य विधान परिषद का सभापति या उपसभापति एक सौ बयासी के तहत। इनके लिए चूज शब्द का प्रयोग किया गया है, चयन शब्द का प्रयोग किया गया है, निर्वाचन या इलेक्शन का नहीं। तो ये ध्यान रखिएगा। चलिए।